Good evening, good evening, good evening मेरे साथियों। क्या आप लोगों को आ रही है मेरी आवाज़? जल्दी जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी। क्या आप लोगों को मेरी आवाज़ आ पा रही है? क्या मेरी ऑडियो वीडियो सब क्लियर है? क्या ऑडियो वीडियो सब क्लियर है? जल्दी जल्दी बता दो। कैसा रहा आज का दिन फिर आपका? How was the day? क्या क्या किया, कैसी रही आपकी पढ़ाई? जल्दी मेरे को जो है चैट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। बाकी की जो चीज़ें हैं हम तो और अच्छे से करने वाले हैं। एक बार अपने दोस्तों को भी बोल के आ जाओ कि भाई हमारा session हो गया स्टार्ट, आ जाओ जल्दी वरना हो जाओगे लेट, आ जाओ जल्दी वरना हो जाओगे लेट। जल्दी जल्दी बताओ क्या सब कुछ क्लियर है? मेरी साइड से तो मेरे को सब क्लियर दिख रहा है, तुम बताओ सब कुछ ठीक है या नहीं है? गुड इवनिंग एवरीवन। जल्दी से अपनी कुर्सी की पेटियां बांध लीजिए, हमारा हवाई जहाज आकाश को नापने निकल पड़ा है। जल्दी से अपने दोस्तों को भी बुला लीजिए। ओहो अजय आ गए आप, हमको बहुत अच्छा लगा तुम टाइम से आ गए। कौन कौन आ चुका है? नंदनी शर्मा जी आ गए, गीतांजलि, रुस्तम कुमार जी आ गए, अजय जी आ चुके हैं, प्रथमेश समथिंग डिफरेंट, प्रियंका हमेशा की तरह तरह आ गए, सुजीत जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर सब कुछ परफेक्ट है, और अपने जो है ग्रुप पर जाके भी बता दीजिएगा कि भाई साहब जल्दी जल्दी आ जाओ। We have started, we have started, we have started. ओहो, पेपा इज क्वीन, पापा की परी बोलेंगे इसको, पापा's क्वीन। <laughs> हाँ तो पापा की परी, आपका क्या नाम है अगर आप पहली बार आए हैं तो? एक हमारे सामने स्फूर्ति करनाम भी है। सर मैंने रिकॉर्डेड टेस्ट दे दिया था। गजब गीतांजलि, तुम्हारा डेडिकेशन एक अलग ही लेवल पर जा चुका है, दैट्स ग्रेट। वीडियो को जल्दी से जो है लाइक कर दीजिए अगर सब कुछ परफेक्ट आ रहा है। मेरा नाम जूही है। हाँ तो जूही जी, जूही जी कैसी हैं आप? अभी क्या CA foundation की तैयारी में लगी हैं आप? बताइए बताइए ज़रा हमको बताइए तो। नंदनी शर्मा कह रही है मैं भी, मैं भी मतलब आप भी पापा की परी हैं ऐसा? बहुत मजा आया सर रिकॉर्डेड में भी। अच्छा okay, sorry sorry, my bad my bad. <laughs> <laughs> नंदनी बोलेंगे सर मज़े मत लो मेरे। सर नाम के आगे CA भी तो लगाना है, सही बात है। जल्दी से यार एक बार ग्रुप पर सबको बोल के आ जाओ कि भाई साहब जल्दी जल्दी आ जाएं और हमारे जो है session की शोभा बढ़ाएं, ताकि हम जो है फिर से आज जो है चैप्टर को अंतिम विदाई दे पाएँ। बहुत अच्छे से चैप्टर हमारा कल बीता था, हमने बहुत अच्छी अच्छी मज़ेदार सी बातें करी थी और बहुत कुछ सीखने को मिला था यार, इससे बहुत मज़ा आया था। ये चैप्टर बहुत अच्छा था, मतलब अभी बहुत ज़्यादा हैवी हैवी पढ़ रहे थे हम कुछ दिनों से, और इस वाले चैप्टर ने थोड़ा सा हमको लाइट फील करवाया, चिल ब्रो चिल ऐसा करके। आ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं दोस्त, एक बार क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड्स दे दो, उसके बाद तो हमको पढ़ना ही है धमाकेदार तरीके से, कोई चिंता वाली बात नहीं है। ये रुस्तम कुमार भी आ चुके हैं। आज तो कैंडल लाइट में पढ़ रही हूँ, लाइट ही नहीं आई है। गजब गजब, बहुत बढ़िया, गजब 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 गजब। जल्दी से क्या तुम लोगों ने अपने दोस्तों को भी बुला लिया है मेरे मित्रों? मित्रों क्या हम सब आ चुके हैं इस सुहाने सफर पर? मेरे प्यारे साथियों जल्दी जल्दी आ जाओ, फटाफट फटाफट आ जाओ तो मज़ा आए, फटाफट फटाफट आ जाओ तो मज़ा आए। हाँ सर, हम फटाफट फटाफट आ चुके हैं, बहुत मज़ा आएगा, फटाफट फटाफट आ चुके हैं। चलो भैया एक बार और हमने जो है रिमाइंड कर दिया है, एक बार और हमने रिमाइंड कर दिया है, जिन मित्रों को, जिन साथियों को, जिन सहपाठियों को हमसे जुड़ना होगा वो जुड़ जाएंगे और अपनी पढ़ाई को और आगे बढ़ाएंगे। ठीक है सर, डन है, डन है, ओके सर, डन है, डन है, ठीक है। बाकी आपकी पढ़ाई कैसी थी, आज का दिन कैसा था, जल्दी जल्दी बता दो ताकि हम शुरू कर पाएँ अपना सुहाना सफ़र और आगे बढ़ जाएं। अगर सब कुछ ठीक है, गगनप्रीत भी आ चुके हैं हमेशा की तरह, श्रीनिधि बोल रहे हैं कि लेट हो गए, कोई बात नहीं, कल से ध्यान रखना श्रीनिधि। बाकी हम आज का सफ़र शुरू करते हैं। नमन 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 नमन, आजकल क्या कर रहे हो तुम? नमन आजकल क्या कर रहे हो तुम? ओके, तो क्या हम अपना आगे का जो है चैप्टर शुरू कर सकते हैं? हाँ सर बिल्कुल कर सकते हैं, आगे का हम चैप्टर शुरू कर सकते हैं और, और आगे की कहानी लिख सकते हैं। बढ़िया बढ़िया, जल्दी जल्दी फिर ट्वेल्थ बोर्ड खत्म करो, फिर फाउंडेशन की पढ़ाई में लग जाएंगे हम। जल्दी जल्दी अपना ट्वेल्थ का बोर्ड खत्म करो, फिर हम जो है अपने फाउंडेशन की पढ़ाई में लग जाएंगे। बिल्कुल सर, बिल्कुल लग जाएंगे। ओके सर, ठीक है।
ठीक है, तो क्या हम अपनी आगे की पढ़ाई शुरू करें? जो लोग आ चुके हैं जल्दी से बोल दो यस सर, जल्दी जल्दी हम जो है अपनी आगे की पढ़ाई शुरू करते हैं। हमारे मित्र आ चुके हैं, आज फिर हमसे जुड़ चुके हैं और फिर से नया माहौल बनेगा और हम नई बातें करेंगे, नई नई बातें करेंगे। देखो अभी हमारा ये जो चैप्टर है, ये जो चैप्टर है बस अंतिम सांसें ले रहा है खत्म होने की, अंतिम सांसें ले रहा है खत्म होने की, लेकिन जो कॉन्सेप्ट्स है थोड़े से जो है ना अच्छे वाले कॉन्सेप्ट है, अब अच्छे वाले कॉन्सेप्ट है जो पढ़ने में बहुत मजा आएगा। कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे हैं, पढ़ने में बहुत मजा आएगा। इजीली सिंपल करके मैं तुमको दे दूंगा। तो अभी मेरे को बताओ, मैं चैप्टर को अभी फुल रिवाइज कराऊं शुरू से, फुल रिवाइज करवाऊं शुरू से, या फिर पहले हम, पहले हम, पहले हम जो पोर्शन लेफ्ट है, जो पोर्शन लेफ्ट है उसको कवर कर लें, जो पोर्शन लेफ्ट है उसको कवर कर लें, and then we will you know go from the starting. जो आप बोलोगे वो हम कर लेंगे। हरिप्रिया भी आ चुके हैं, दैट्स ग्रेट। सूरज भी आ चुका है, सूरज भी आ चुका है जाने के टाइम पर। ओहो शाम हो चुकी है ना, ठीक है ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। हमारे दोस्त लोग जो हैं जुड़ चुके हैं और बहुत मजा आएगा। पोर्शन जो बचा हुआ है वो पूरा करें या फिर हम शुरू से जो है पहले रिवाइज करते जाएं और फिर हमारा बचा हुआ पोर्शन खत्म करें। पानी की बॉटल पास में रखना, पानी की बॉटल पास में रखना, आनंद बहुत आएगा। अमीषा जी भी आ चुके हैं, दैट्स ग्रेट। ठीक है, तो आपकी बात मान ली जाए। देखो चिंता करने की कोई बात नहीं, रिवीजन तो हम खैर करेंगे ही। जो बचा हुआ पोर्शन है उसको इत्मीनान से, उसको इत्मीनान से कर लिया जाए। जो बचा हुआ पोर्शन है उसको इत्मीनान से कर लिया जाए ताकि आपको कॉन्फिडेंस बढ़ जाए, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए। और फिर हम रिवीजन लास्ट में करते हैं सर, पहले कंप्लीट करवा दो। ओके, रिवीजन लास्ट में सर, सब बोल रहे हैं रिवीजन लास्ट में। सर आपकी क्लास में सबसे ज्यादा पानी पीते हैं, अच्छी बात, this is good, this is good sir, this is good, this is good. पानी तो पीते रहना चाहिए ना, गले को भी मेरे भी आराम मिलता है और तुम लोगों को भी जो है शांति मिलती है। गले को थोड़ा सा जितना गीला रखूंगा उतना ज्यादा बेटर रहेगा, मुझे ऐसा लगता है। हाँ सर बिल्कुल बिल्कुल, हमको भी ऐसा ही लगता है। ठीक है सर, तो हम जो है कल जो हमने बात करी थी, कल जो हमने सर यहाँ तक बात कर ली थी, कल हमने यहाँ तक बात कर ली थी। जो आज पहली बार आए हैं क्लास में, चिंता ना करो, तुमको भी जो है बहुत अच्छे से समझ में आएगा। बस थोड़ा सा धैर्य बनाए चलना, थोड़ा सा धैर्य बनाए चलना। ओके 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 दोस्त, ओके दोस्त, कल हमने रिलेशनशिप की बात करी थी। हमने जो है टोटल रेवेन्यू, मार्जिनल रेवेन्यू और एवरेज रेवेन्यू, इन तीनों के रिलेशनशिप की बात करी थी। तो जहां हमने देखा था कि total revenue and marginal revenue की जो रिलेशनशिप थी, total revenue and marginal revenue की जो रिलेशनशिप थी वो सर सेम सेम सी लग रही थी। किससे?
ओहो ओहो, total revenue and marginal revenue की रिलेशनशिप सर हमको सेम सेम सी दिख रही थी, total product, total product, total product and marginal product C, total product and marginal product C. जो स्टूडेंट्स पहली बार मेरा सेशन देख रहे हैं वो चिंता ना करें कि पुराना वाला पोर्शन कैसे कंप्लीट करेंगे, उसके लिए मैं वन शॉट revision सीरीज लाने वाला हूं, जहां पर तुमको 40-45 मिनट में पूरा जो है अपना चैप्टर रिवाइज करवा दूंगा और तुमको वो हमेशा आखिरी तक काम में आने वाला है। ऐसी मैं असेट बनाने की सोच चुका हूँ, तो उसकी चिंता नहीं करना कि पुराना कैसे रिवाइज करेंगे, उसको कैसे कनेक्ट करेंगे, तो बिल्कुल भी चिंता करने की बात नहीं है। बस अभी कॉन्सेंट्रेट करो जो चल रहा है उस पर, अभी जो कॉन्सेंट्रेट करो जो चल रहा है उस पर, तो जीवन में बहुत मजा आएगा। ठीक है सर, डन है sir, done, okay okay okay, बात समझ में आ गई आपकी। ठीक है, अभी मेरी बात ध्यान से सुनो, अभी मेरी बात ध्यान से सुनो। अब हम जा चुके हैं अपने नए कॉन्सेप्ट पर। कौन से कॉन्सेप्ट पर सर? इसको पढ़ो ठीक से, इसको ठीक से पढ़ो मेरे दोस्त। ये क्या लिखा हुआ है सर? हमको रिलेशनशिप, रिलेशनशिप जानने का मौका मिल रहा है। किसकी रिलेशनशिप भाई? Sir total revenue, marginal revenue, average revenue को किसके साथ हमको देखने का मौका मिल रहा है सर? इन तो, तीनों को हम प्राइस इलास्टिसिटी से कंपेयर करने वाले हैं, प्राइस इलास्टिसिटी से कंपेयर करवाने करने वाले हैं मेरे दोस्त, प्राइस इलास्टिसिटी से कंपेयर करने वाले हैं। देखो ये ऐसा बोल रहा है कि ये जो फॉर्मूला है आपका, फॉर्मूला कौन सा है सर? फॉर्मूला कौन सा है सर? फॉर्मूला ये वाला जो फॉर्मूला है ना आपका, ये वाला फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूले से हम जो है रिलेशनशिप जानने की कोशिश करेंगे। इस वाली रिलेशनशिप से, इस वाले फॉर्मूले से हम रिलेशनशिप जानने की कोशिश करेंगे। ये फॉर्मूला कैसा है sir? Marginal revenue is equal to average revenue into E minus one upon E. यहां पर ई है प्राइस इलास्टिसिटी, ई है प्राइस इलास्टिसिटी। अब मतलब समझो अगर तुम्हारी इलास्टिसिटी वन रहेगी, अगर फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर इलास्टिसिटी जो है, इलास्टिसिटी अपनी वन रही, elasticity is equal to one रही तो क्या होगा? Elasticity is equal to one रही तो क्या होगा सर? हमारा फॉर्मूला है, आपने फॉर्मूला बताया कि sir marginal revenue would be equal to average revenue into elasticity minus one upon elasticity, ये रहेगा। हाँ सर बिल्कुल रहेगा, फॉर्मूला समझ में आया। अगर मान लो अगर इलास्टिसिटी तुम्हारी वन है, अगर तुम्हारी इलास्टिसिटी वन है तो तुम कैसे निकालोगे sir? Marginal revenue is equals to average revenue into E कितना है, वन है, तो वन माइनस वन अपॉन वन, यहां पर भी ई है, E one minus one upon one कितना आएगा answer sir? Zero divided by one, zero divided by one क्या आएगा सर आंसर? बिल्कुल जल्दी जल्दी बताओ सर। इसका आंसर तो, इसका आंसर तो वन हो जाएगा, उसकी वजह से, उसकी वजह से मार्जिनल रेवेन्यू एवरेज रेवेन्यू के बराबर हो जाएगा, मार्जिनल रेवेन्यू एवरेज रेवेन्यू के बराबर हो जाएगा, मार्जिनल रेवेन्यू एवरेज रेवेन्यू के बराबर हो जाएगा। इसका क्या मतलब हुआ? देखो यहाँ पर ये वाला जो ग्राफ हमने कल समझा था, देखो यहाँ पर ध्यान से देखो, यहाँ पर ध्यान से देखो, यहाँ पर इलास्टिसिटी कितनी थी, यहाँ पर इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी।
जब हमारी इलास्टिसिटी इक्वल टू वन होगी, ये ये इलास्टिसिटी इक्वल टू वन रहेगी तो मार्जिनल रेवेन्यू यहाँ पर जीरो आएगा, जीरो डिवाइडेड बाय वन आएगा। यहाँ पर यहाँ पर एक गड़बड़ कर दी है हमने, एक हमने गड़बड़ कर दी छोटी सी मेरे दोस्त। इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो हम क्या आएगा, मार्जिनल रेवेन्यू, मार्जिनल रेवेन्यू, अरे भाई कट कैसे, एक सेकेंड, हम फिर से चले जाएंगे बोर्ड पर, चिंता नहीं करना। इसको ध्यान से देखना मेरे दोस्त, इसको ध्यान से देखना। जब इसको हमने सॉल्व किया तो क्या आया sir, marginal revenue is equal to average revenue into one minus one upon one. तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा sir, marginal revenue is equal to average revenue into zero upon one. Zero upon one कितना होता है sir, marginal revenue zero upon one होता है zero, that is marginal revenue is equal to average revenue to zero. तो मार्जिनल रेवेन्यू हमारा कितना आ जाएगा सर, जीरो। मतलब जब हमारी इलास्टिसिटी वन हुई हमारा मार्जिनल रेवेन्यू जीरो आ जाता है। उसी प्रकार अगर अगर मान लो इलास्टिसिटी एक से बड़ी हुई, अगर इलास्टिसिटी एक से बड़ी हुई, अगर अगर इलास्टिसिटी वन से बड़ी हुई तो भैया marginal revenue will be positive. अगर मान लो ये वाला फिगर जो है, ये वाला जो फिगर है, ये वाला जो फिगर है वन से बड़ा हुआ तो हमारा न्यूमरेटर न्यूमरेटर हमारा जो न्यूमरेटर बड़ा रहेगा डिनोमिनेटर से। अगर मान लो ई अपना वन से बड़ा रहा, सर एग्जाम्पल दो ना, देखो मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, अपना फॉर्मूला क्या है, अपना फॉर्मूला है ये, अपना फॉर्मूला है ये, हाँ सर बिल्कुल है। अगर मेरी बात सुनो, ई अपना वन से बड़ा रहा मतलब क्या sir, marginal revenue is equals to average revenue into E अपना अगर वन से बड़ा है, फॉर एग्जांपल 1.5 है, 1.5 माइनस वन अपॉन ई, 1.5 माइनस वन अपॉन ई, तो अपना मार्जिनल रेवेन्यू क्या आएगा, अपना मार्जिनल रेवेन्यू क्या आएगा सर, मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव आएगा, मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव आएगा बिकॉज 1.5 माइनस वन कितना हो जाएगा, is equals to average revenue into 0.5 upon 1.5, 0.5 upon 1.5। जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हमारा आंसर जो है नेगेटिव आ सकता है दोस्त? क्या आंसर नेगेटिव आ सकता है सर? नेगेटिव नहीं आ सकता। इसी के कारण मार्जिनल रेवेन्यू अपना पॉजिटिव रहेगा, मार्जिनल रेवेन्यू हमारा पॉजिटिव रहेगा जब इलास्टिसिटी, जब elasticity would be greater than one, जब elasticity would be greater than one. बात समझ में आई सर? हाँ सर बिल्कुल समझ में आई। अगर मान लो इलास्टिसिटी, अगर इलास्टिसिटी लेस देन वन हुई, अगर इलास्टिसिटी लेस देन वन हुई तो यहाँ पर देखो, सोच के देखो, marginal revenue is equals to average revenue अगर वन से छोटा है तो क्या आएगा, वन से छोटा है for example point five, point five minus one upon point five, हम इसको और सॉल्व करने जाएंगे तो क्या आएगा, marginal revenue is equals to average revenue into point five minus one कितना आएगा sir, minus zero point five upon zero point five. और यहाँ पर जब माइनस आ गया तो हमारा मार्जिनल रेवेन्यू का जो भी आंसर आएगा वो भी नेगेटिव आएगा, वो नेगेटिव आएगा। इतनी बात समझ में आई?
इतनी बात समझ में आई सर? हाँ सर बिल्कुल समझ में आई। मतलब क्या सर आप ये कहना चाहते हो कि अगर इलास्टिसिटी एक से बड़ी हुई तो अपना मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव आएगा, मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव आएगा, और अगर इलास्टिसिटी लेस देन वन हुई तो मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव आएगा, मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव आएगा। बात समझ में आई क्या तुमको? इतनी बात समझ में आई तो जल्दी बोलो हाँ सर बिल्कुल हमको ये बात आपकी छोटी सी समझ में आ गई है। जल्दी जल्दी लिखो। बिल्कुल सर बिल्कुल बिल्कुल समझ में आ गई है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बिल्कुल सर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये वाला फॉर्मूला हमको समझ में आ गया, फॉर्मूला कैसे बना है, और ये वाला marginal revenue will be positive अगर elasticity would be greater than one, और अगर इलास्टिसिटी लेस देन वन होगी तो मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव आएगा, मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव आएगा। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमने जो है डिमांड वाले चैप्टर में, हमने डिमांड वाले चैप्टर में क्या देखा था दोस्त, हमने डिमांड वाले चैप्टर में क्या देखा था, हमने देखा था एक straight line downward falling demand curve था। We know that the coefficient of price elasticity at the middle point is equal to one. हमको ये पता है कि यहाँ पर हमको याद करो डिमांड वाले चैप्टर में मैंने बोला था यहाँ पर अपना इलास्टिसिटी कितना होता है सर, यहाँ पर इलास्टिसिटी इज इक्वल टू वन होता है सर, यहाँ पर इलास्टिसिटी इक्वल टू वन होता है सर, यहाँ पर इलास्टिसिटी इक्वल टू वन हो रहा है। क्या तुमको याद आता है? क्या तुमको ये याद आ रहा है? हाँ सर बिल्कुल याद आ रहा है। जो सेंटर पॉइंट होता था, जो सेंटर पॉइंट होता था वहां पर इलास्टिसिटी वन होती थी, जो सेंटर पॉइंट होता था वहां पर इलास्टिसिटी वन होती थी। इतनी याद आ रही है सर? हाँ सर बिल्कुल याद आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब यहां पर देखो, it follows that the marginal revenue corresponding to the middle point of the demand curve will be zero, will be zero. अभी हमने यहां पर जो है डिस्क्राइब किया ना तुमको, अगर मान लो इलास्टिसिटी को मैं वन कर लूं, इलास्टिसिटी को मैं वन कर लूं तो मेरा मार्जिनल रेवेन्यू कितना आएगा सर? जीरो आएगा। यहां पर मैंने तुमको सॉल्व करके दिखाया कि भैया marginal revenue is equals to average revenue into one minus one upon one. जब वन माइनस वन कर दिया गया तो जीरो आ गया और जीरो अपॉन वन जीरो आ जाएगा, तो मार्जिनल रेवेन्यू कितना हो जाएगा? जीरो। सर इसका ये मतलब है कि यहाँ पर जब E is equals to one रहेगा, E is equals to one रहेगा, आपका मार्जिनल रेवेन्यू, देखो यहाँ पर ये कर्व हमने ड्रॉ कर रखा है, ये कर्व ध्यान से देखो, कौन सा कर्व सर? ये वाला कर्व, ये वाला कर्व जो हमने कल भी ड्रॉ किया था, कल भी ड्रॉ किया था, ऊपर ड्रॉ किया था ना, तो ड्रॉ किया था ना, हाँ सर ये मार्जिनल रेवेन्यू हमने ड्रॉ किया था, ड्रॉ किया था पूरा जो है पूरा हम कल का भी रिवाइज करेंगे, लेकिन अभी जितना तुमको समझ में आ जाए, जो नए बच्चे हैं वो समझने की कोशिश करो पूरा, जब लास्ट में मैं रिवाइज करवाऊंगा ना तो तुमको सब कुछ पल्ले पड़ जाएगी। ये देखो हमारा मार्जिनल रेवेन्यू कर्व हमने ऐसा कुछ बना रखा है, मार्जिनल रेवेन्यू कर्व ऐसा बना रखा है। इसका ये मतलब है कि जब इलास्टिसिटी इक्वल टू वन होती है तो हमारा मार्जिनल रेवेन्यू कितना हो जाता है? जीरो। ये हमारा हो जाता है जीरो, ये हमारा जीरो। और ये तो हमको ए आर कर्व है ही सर, हमने बात करी थी ए आर कर्व मतलब हमारा हो जाता है प्राइस लाइन, और प्राइस लाइन क्या होती है sir? Demand line, demand curve. तो एक तरीके से जब इलास्टिसिटी इक्वल टू वन होती है हमारा मार्जिनल रेवेन्यू कितना हो जाता है? जीरो। इतनी बात सबको समझ में आ गई। क्या मैं आगे बढ़ूं? जब हमारा इलास्टिसिटी इक्वल टू वन है हमारा मार्जिनल रेवेन्यू जीरो हो जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई दोस्त? जल्दी जल्दी बताओ, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, एक बार समझ लोगे तो हमेशा इसको दिमाग में उतार लोगे।
हाँ सर ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब दूसरी लाइन पढ़ो, on the upper, on the upper portion of a demand curve, on the upper portion of a demand curve where the elasticity is more than one. कौन सा पोर्शन सर? यहां पर मैंने तुमको बोला था ऊपर वाले पोर्शन पर इलास्टिसिटी बड़ी होती है sir, elasticity is greater than one, यहां पर इलास्टिसिटी वन से बड़ी होती है, elasticity is greater than one. और जब इलास्टिसिटी एक से बड़ी होती है तो क्या होता है सर? इलास्टिसिटी जब एक से बड़ी होती है तो मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव आता है। हमने यहाँ पर ये सॉल्व करके भी देखा सर, जब इलास्टिसिटी जो है आपकी, इलास्टिसिटी एक से बड़ी होती है तो हमने सॉल्व करके भी देखा, ये जो है आपका, ये जो आपका है इलास्टिसिटी जब वन से बड़ी होती है तो हमारा मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव रहता है, मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव रहता है, पॉजिटिव रहता है ना बच्चा? हाँ सर, हाँ सर पॉजिटिव रहता है। मतलब यहाँ पर पॉजिटिव रहा तो हमारा इधर किधर आएगा सर? जब ग्रेटर देन वन रहेगा तो हमारा मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव होना चाहिए, तो है ना दोस्त, ये देखो हमारा जीरो को टच किया क्या सर? टच नहीं किया सर, टच नहीं किया। ओके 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 ठीक है सर, एक बात समझ में आ गई, जब जीरो इक्वल टू वन था तो आपने फॉर्मूले से भी प्रूव कर दिया कि हमारा मार्जिनल रेवेन्यू जीरो रहेगा, जब एक से बड़ा रहेगा तो आपने फॉर्मूले से भी प्रूव कर दिया और अब ग्राफ से भी प्रूव कर रहे हो। हाँ सर ठीक, इतनी बात समझ में आ गई सर मेरे को। अब आगे बढ़ो, मैंने बोला था अपर पोर्शन जब डिमांड कर्व का रहेगा तो elasticity would be more than one और मार्जिनल रेवेन्यू क्या रहेगा सर? पॉजिटिव रहेगा। और अब पढ़ना है यहां पर googly spin and on the lower portion, पूरा फोकस चाहिए मेरा दोस्त तुमको, तुम्हारा फोकस मुझे चाहिए। On the lower portion of the demand curve, on the lower portion of the demand curve, lower portion कौन सा हुआ सर? यहां पर sir lower portion of the demand curve, ये वाला portion, when elasticity is less than one, यहां पर मैंने तुमको बोला था कि इलास्टिसिटी जो होती है अपनी वो होती क्या है, लेस देन वन होती है। याद करो डिमांड का चैप्टर, अगर नहीं भी याद आ रहा तो बस ये मान लो कि हाँ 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 ठीक है सर, याद आ रहा है हमको, elasticity is less than one. यहाँ पर मार्जिनल रेवेन्यू हमारा नेगेटिव होगा, मार्जिनल रेवेन्यू यहाँ पर नेगेटिव होगा। मैंने तो तुमको बोला था, ये देखो नेगेटिव है, ये देखो नेगेटिव है, नीचे आ गया ना, एक्स एक्सिस के भी नीचे आ गया ना। हाँ सर, मतलब हमने यहाँ भी प्रूव कर लिया इसको कि सर जब आपका लेस देन वन होता है तो मार्जिनल रेवेन्यू हमारा जो है नेगेटिव आएगा। यहाँ पर भी प्रूव कर लिया नेगेटिव आता है जब elasticity is less than one फॉर्मूले से, और हमने ग्राफ पर भी प्लॉट करके देख लिया कि हाँ सर जब आपका ये लेस देन वन होता है, येलो येलो मार्क, ये लेस देन वन आता है। क्या तुमको ये बात समझ में आ गई सर? जल्दी बताओ।
क्या समझ में आ गया सर? हाँ सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एक इस पॉइंट ऑफ टाइम तक हम आपके साथ थे, ठीक है, हम आपके साथ थे sir. Sir D D is the A R और डिमांड कर्व, मैंने तो बोला ही था ये वाला जो डी है, डी डिमांड कर्व या फिर जो है अपना आ, ये है प्राइस लाइन है, कुछ भी बोल दो। Corresponding at point C elasticity equal to corresponding to C on the AR the marginal revenue zero and touching x axis at N, यही जो मैंने चीजें बोली ना वही। At a greater quantity than ON, greater quantity than ON the elasticity of AR curve is less than 1 and the marginal revenue is negative, ये भी मैंने बता दिया तुमको, ठीक है। Negative marginal revenue means MR curve goes below x axis to the fourth quadrant, ये भी मैंने तुमको बता दिया कि भैया जब नेगेटिव है तो वो भैया एक्स एक्सिस के नीचे धस गया है, एक्स एक्सिस के नीचे धस गया, ये दिख रहा है एक्स एक्सिस के नीचे धस गया है, हाँ सर ये भी आपने बता दिया सर। और एक और चीज पढ़ो, जब marginal revenue being negative means total revenue will diminish if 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 क्या, if greater quantity than O N is sold. यहां पर देखो अब एक और चीज मैं ऐड कर रहा हूं, ये टोटल रेवेन्यू का अपना कर्व बना दिया, टोटल रेवेन्यू का कर्व बना दिया, मतलब सर जब आपका नेगेटिव हुआ ना, टोटल रेवेन्यू जब नेगेटिव हुआ तो ये भी फॉल हो गया, ये टोटल रेवेन्यू है, टोटल रेवेन्यू फॉल होगा। जब नेगेटिव चले जाएगा, मार्जिनल रेवेन्यू जब नेगेटिव चले जाएगा तो हमारा टोटल रेवेन्यू फॉल होता जाएगा, और जब तक मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव रहेगा तो हमारा टोटल रेवेन्यू ऐसे आसमान की तरफ चलता जाएगा, आसमान की तरफ चलता जाएगा। बात समझ में, अगर सब कुछ समझ में आ रहा है और ऑडियो वीडियो सब क्लियर है तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना ताकि मुझे सब कुछ ठीक लगे। अगर कुछ भी गड़बड़ हो तो जरूर बता देना। Total revenue will be rising to ON output since the marginal revenue remains positive, मैंने बता दिया। It follows that the total revenue will be maximum when elasticity is equal to 1। यहां पर देखो भैया, जब आपका इलास्टिसिटी इक्वल टू 1 था, आपका मार्जिनल रेवेन्यू जीरो था, मार्जिनल रेवेन्यू जीरो का मतलब टोटल रेवेन्यू अपने मैक्स, टोटल रेवेन्यू अपने मैक्स पर। ये बात समझ में आ गई सर? क्या बोला इसने? ये यूं बोल रहा है कि जब आपका इलास्टिसिटी सर जो है, आपका जो इलास्टिसिटी है ना, जब आपका elasticity equal to elasticity equal to one होगा, इलास्टिसिटी इक्वल टू वन होगा, आपका इस पॉइंट पर मार्जिनल रेवेन्यू कितना हो जाएगा सर? जीरो। और सर मार्जिनल रेवेन्यू जीरो हो जाएगा तो टोटल रेवेन्यू कितना हो जाएगा सर? मैक्स। ये वाली रिलेशनशिप समझ में आ गई? ये वाली रिलेशनशिप समझ में आ गई? हाँ सर, ये वाली आपने बिल्कुल सही बताई। जब इलास्टिसिटी हमारी, मैं तुमको सिंपल सिंपल नहीं पढ़ाता, सिंपल सिंपल पढ़ के तो तुम खुश हो सकते हो, लेकिन मैं सिंपल नहीं पढ़ाता दोस्त। जब, अरे यार ये साला ये हटाओ पहले। <laughs> इलास्टिसिटी जब हमारी, इलास्टिसिटी जब अपनी ग्रेटर देन वन है, अगर हमारा ग्रेटर देन वन है तो मार्जिनल रेवेन्यू क्या रहेगा सर? मार्जिनल रेवेन्यू इस पॉइंट पर सर पॉजिटिव रहेगा, और आपका टोटल रेवेन्यू क्या होगा सर? अगर मार्जिनल रेवेन्यू मेरा पॉजिटिव है तो ये इंक्रीज होगा। ओहो ओहो, और अगर इलास्टिसिटी मेरी लेस देन वन है तो क्या होगा सर? मार्जिनल रेवेन्यू आपका नेगेटिव हो जाएगा और आपका टोटल रेवेन्यू फॉल होने लगेगा। क्या तुमको ये समझ में आ गया सर? क्या तुमको ये समझ में आ गया तो बताओ यार, हमारी मेहनत सफल रहेगी अगर तुमको ये तीन रिलेशनशिप समझ में आ गई। मतलब अगर सच में समझ में आ गई तो बोलना हाँ सर समझ में आ गई, वरना तो यार मैंने नहीं आई होगी तो फिर से मैं समझाऊंगा, चिंता की कोई बात नहीं है। ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड थी लेकिन मैंने तुमको समझा। बात समझ में आई तुमको? अच्छे से समझ में आई क्या? अच्छे से समझ में आई क्या सर? कोई कोई समस्या नहीं, एक भी बच्चे को अगर समस्या हो तो वो प्लीज मुझसे पूछ ले, मैं उसको सॉल्व करने के लिए रेडी हूँ। बात समझ में आ रही क्या? ये बात समझ में आ गई। इतना सा कॉन्सेप्ट था इलास्टिसिटी का जो कि तुमको मैंने एकदम एकदम इसको मुझे वैसे ऐड कर देना चाहिए था नोट्स में, मैं I add it. ये जो है अगर तुमने फोटोकॉपी वगैरह करवा रखे हो ना तो ऐसी चीजें ऐड कर लिया करो यार, वैसे तो मैं अपडेटेड नोट्स में और ऐड करके दूंगा। क्या तुमको समझ में आया मेरे प्यारे बच्चों? बच्चों क्रिस्टल क्लियर हुआ क्या? और चिंता नहीं करना यार, आज जो मेरे नए मित्र मुझसे मिले हैं, आज जो पहली बार मेरी क्लास इस बार देख रहे हैं ना, तो मैं पुराने वाले भी जो जो अपने टॉपिक्स रह गए ना उसका मैं तुमको वन शॉट revision दूंगा, आखिरी दिन तुमको मजा आ जाए ऐसा दूंगा। नोट्स तो सुपर है ही सही अपने, ठीक है, तो चिंता करने की कोई बात है नहीं। अपन एकदम कॉन्सेप्ट को एकदम ऐसे पकड़ के चलते हैं भाई, ऐसा नहीं करते एकदम ढीला नहीं छोड़ते। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई या नहीं आई? हाँ सर बिल्कुल समझ में आ गई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम आगे बढ़ सकते हैं। क्या हम आगे बढ़े दोस्तों? Should we move ahead? Should we move ahead? जल्दी जल्दी बता दो दोस्तों। कोई बात नहीं कार्तिक, पर ये रिकॉर्डेड देख लेना, जो मैंने अभी पढ़ाया ना तो रिकॉर्डेड देख लेना। जो नए बच्चे आए हैं सीरियसली बिल्कुल सही जगह आए हो। <laughs> मोहित सर के notes is more than universe. ओहो बस करो, रुलाओगे क्या मेरे को, मेरे को रुलाओगे क्या? ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है सर, हम आगे बढ़ते हैं। अब जीवन में आगे की थोड़ी थोड़ी बातें कर लेते हैं। देखो भैया, बिहेवियरल प्रिंसिपल्स की हम बात करेंगे। सर क्या बात करेंगे? सर बिहेवियरल प्रिंसिपल्स की। क्या तुमको स्क्रीन अच्छे से विजिबल है दोस्त? बिहेवियरल प्रिंसिपल्स, प्रियंका कह रही है कि भैया जो नए बच्चे आए हैं वो सीरियसली बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। Thank you so much for this. अपने दोस्तों को भी ज़रा बताना भाई, पूरी मेहनत शिद्दत से काम करते हैं हम, ऐसे वो नहीं है भैया ठीक है बस टाइम पास कर रहे हैं बच्चों को पढ़ा के, नहीं नहीं, पूरा काम करो तो एकदम मन लगा के करो, पढ़ाई करो तो पूरा मन लगा के करो कि हाँ सच में किताबें बोले अरे भाई तू मिल गया मजा आ गया ऐसा। ठीक है, ठीक है सर। सर बिहेवियरल प्रिंसिपल्स मतलब क्या होता है सर? कुछ प्रिंसिपल्स हैं, कुछ प्रिंसिपल्स हैं जिस पर दुनिया टिकी रहती है सर। कैसी प्रिंसिपल्स सर? कैसे प्रिंसिपल्स सर? बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं ये जिसपे दुनिया चलती है, दुनिया चलती है चलने दो।
दुनिया चलती है। बिहेवियरल प्रिंसिपल्स, बिहेवियरल प्रिंसिपल्स, ठीक है sir, behavioural principles, okay okay Amisha कोशिश जरूर होगी। <laughs> देखो भैया पहला प्रिंसिपल पढ़ो भाई साहब, पहला प्रिंसिपल पढ़ो। पहला प्रिंसिपल ये है, a firm should not produce, should not produce at all if the total variable cost are not met. ओ ओ हो, क्या बोलना चाह रहा है? ये कहना चाह रहा है कि एक फर्म को प्रोड्यूस नहीं करना चाहिए अगर वो टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी उसकी रिकवर नहीं कर पा रही। बात तो सही है कि अगर मान लो मैंने एक बहुत बड़ी जो है फैक्ट्री लगा ली, बहुत बड़ी एक फैक्ट्री लगा ली, उसके लिए मैंने कैपिटल जो है वन सी आर लगा लिया, वन सी आर की मशीन लगा ली, वन सी आर की मशीन लगा ली। लेकिन मान लो, अगर मान लो मैं जो है, मैं जो है रॉ मटेरियल को, रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करके जो है फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करता हूँ ना, रॉ मटेरियल में कन्वर्ट, रॉ मटेरियल को, रॉ मटेरियल को जो मैं कन्वर्ट करता हूँ अपनी इस मशीन से, इस मशीन से कन्वर्ट करता हूँ, तो रॉ मटेरियल की कॉस्ट एक, एक यूनिट बनाने में मेरे को जो है दस हजार रुपये लग जाते हैं। एक यूनिट बनाने में मेरे को दस हजार रुपये लग जाते हैं, एक यूनिट बनाने में मेरे को दस हजार रुपये लग जाते हैं। अगर हमारी, मेरी जो सेल है, जो मेरी सेल्स है पर यूनिट, पर यूनिट जो मेरी सेल है, अगर मान लो केवल दस हजार रुपये ही है, आठ हजार रुपये ही है, मान लो मेरी जो सेल है वो केवल आठ हजार रुपये ही है, मैं ये रॉ मटेरियल को जो कन्वर्ट करके जो वेरिएबल कॉस्ट लगा रहा हूँ, अभी जो फैक्ट्री में एक करोड़ की मशीन लगाई, जो मैंने फिक्स कॉस्ट लगाया उसकी तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ, दूसरे मशीन की तो बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं केवल बात कर रहा हूं कि जो रॉ मटेरियल को मैंने कन्वर्ट करके जो है फिनिश गुड्स में कन्वर्ट किया, उसमें ही मेरे को कितना खर्चा आ गया, उसको खर्चा करना आ गया दस हजार। अब केवल मैं जो एक यूनिट बेच रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल बहुत हाइपोथेटिकल है ये, पाँच सौ रुपये हाइपोथेटिकल क्या है, इस बॉटल को जो मैंने बनाया है ना इसमें तीन सौ रुपये लगे, इसकी जो मशीन लगाई वो तो अलग है दस बीस लाख रुपए की, इसको बनाने में तीन सौ रुपये का खर्च आया। अब मैं जो इसको बेच रहा हूँ ना मार्केट में तो केवल मेरे को दो सौ रुपये आ रहे हैं, मेरी प्यारी बॉटल को जब मैं बेच रहा हूँ तो केवल दो सौ रुपये आ रहे हैं। तो इस नालायक बॉटल को बनाने में फायदा है दोस्तों? नहीं नहीं सर, दो सौ रुपये की जो है आप कमाई कर रहे हो और खर्चा आप तीन सौ रुपये का लगा रहे हो, ऐसा थोड़ी ना होता है जीवन में। इसीलिए एक फंडामेंटल प्रिंसिपल बनाया गया कि भैया एक फर्म को प्रोड्यूस नहीं करना चाहिए अगर उसकी वो टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी रिकवर नहीं कर पा रहा। तो बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, समझ में आया आपकी बात, थोड़ी सी समझ में तो आई है। अब मैं थोड़ा सा स्क्रीन पर फोकस कर लूंगा, फोकस, और जो है आप पलाले हो उसको मैं देखने की कोशिश कर लूंगा, ठीक है सर। देखो भैया, it is a matter of a common sense, ये तो कॉमन सेंस की बात है, कॉमन सेंस नॉन सेंस की भैया तभी प्रोड्यूस करना चाहिए, if it is better to, it is better by producing than by not producing. तभी कुछ बनाओ जब कुछ ना बनाने से बेहतर हो।
मैंने तीन सौ रुपए खर्च कर दिए, बेच रहा हूं तो दो सौ रुपए आ रहा हूं, that is सौ रुपए का तो मैं अपने घर में ही घाटा कर रहा हूं, बेवकूफ, ऐसा थोड़ी ना करेंगे। ठीक है sir. A firm always has option of not producing. Yes, आपके पास जो है हमेशा चॉइस रहती है, आप पढ़ाई करो ना करो, आप बिजनेस करो ना करो, you always have a choice. एक फर्म के पास भी चॉइस होती है भैया कि भैया आपको करना है या नहीं करना है। ठीक है sir. If a firm's total revenue are not enough to make good even the total variable cost, अगर फर्म का जो टोटल रेवेन्यू है ऐसा नहीं है कि वो टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी रिकवर कर पाए, it is better to firm to shut down. भैया बंद कर दे अपना धंधा अगर तू केवल बॉटल को बनाने में तीन सौ रुपए भी नहीं निकाल पा रहा। ठीक है sir. In other words a competitive firm, in other words क्या sir, in other words competitive firm should shut down if the price is below average variable cost. क्या बोल दिया सर, एक फर्म को जो है शट डाउन कर देना चाहिए, अपना धंधा बंद कर देना चाहिए अगर वो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी नहीं निकाल पा रहा हो। In that case it will minimize loss, वो लॉस बच जाएगा उसका, because then its total cost, then its total cost will be equal to its fixed cost only. भैया ठीक है, अगर तू ये बॉटल नहीं बनाएगा अपनी, अगर ये बॉटल नहीं बनाएगा अपनी दो सौ रुपए लगा के, तो कम से कम ये दो सौ सौ रुपए तो बचा लेगा, ये सौ रुपए तो बचा लेगा जो तू नुकसान कर रहा है बना बना के, नुकसान कर रहा है बना बना के, केवल फिर जो तेरी टोटल कॉस्ट रहेगी वो फिक्स कॉस्ट के बराबर हो जाएगी, and it will have a, it will have a sir, it will have a operating loss equal to fix cost. केवल हमारा जो नुकसान कितने का होगा, केवल फिक्स कॉस्ट का। संक कॉस्ट भैया इररिलेवेंट है, जो तुमने एडवर्टाइजमेंट में खर्चा कर दिया उसको ना तुम निकाल सकते हो कर सकते हो, तो उस पर दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, नहीं है, मतलब नहीं। मतलब क्या बोल रहे हैं sir, This means that the minimum average variable cost is equal to the shutdown price, the price at which the firm ceases production in the short run. Shutting down is temporary and does not necessarily mean going out of business. ये shutting down temporary होता है, जरूरी नहीं कि आप कभी उसका बिजनेस करोगे ही नहीं, ऐसा जरूरी नहीं होता। और एक चीज और बोलिए, this means that the minimum average variable cost is equal to the shutdown price, the price at which the firm ceases production in the short run. तो आपकी मिनिमम एवरेज वेरिएबल कॉस्ट जो होगी वो आपकी इक्वल होगी शटडाउन प्राइस से जब आप वो बिजनेस बंद कर रहे होंगे। बात समझ में आ रही क्या? हाँ सर बिल्कुल समझ में आ रही है। अगर आपकी price average revenue is greater than the minimum average variable price but less than minimum average total cost, average total cost, the firm covers its variable cost and some but not all of the fixed cost. ठीक है भैया, अगर तुम एवरेज वेरिएबल कॉस्ट से भी थोड़ा सा ज्यादा कमा पा रहे हो तो आप अपना बिजनेस जो है चालू रख सकते हो। भैया चला, थोड़ा चला, ठीक है, थोड़ा चला, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन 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 अगर if profit is equal to minimum average total cost, अगर आपका profit average total cost, total minimum average total cost आ रहा है, मतलब आप फिक्स भी रिकवर कर रहे हो, वेरिएबल भी रिकवर कर रहे हो और आप नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे हो या फिर जीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट कमा रहे हो, याद करो अपना कॉस्टिंग का चैप्टर, जहां पर अगर आपने total average total cost cover कर ली तो आप जो है बिजनेस अच्छा चलाते हो। एक तुम्हारा एक क्वेश्चन है मेरा तुमसे कि भैया यहाँ पर एवरेज टोटल कॉस्ट का क्या मतलब है? क्या यहाँ पर इकोनॉमिक कॉस्ट की बात हो रही है? जल्दी से चैट बॉक्स में लिखना, इकोनॉमिक कॉस्ट की बात हो रही है, इंप्लिसिट कॉस्ट की बात हो रही है, यहाँ पर एक्सप्लिसिट कॉस्ट की बात हो रही है, या यहाँ पर अकाउंटिंग कॉस्ट की बात हो रही है? कौन सी कॉस्ट की बात हो रही है जब यहाँ पर प्राइस को एवरेज टोटल कॉस्ट अगर मैच कर ले तो हमको नॉर्मल प्रॉफिट आएगा। कौन सी कॉस्ट की बात हो रही है? जल्दी जल्दी मेरे प्यारे प्यारे नादान बच्चों लिखो रे लिखो, अरे लिखो रे लिखो। यहाँ पर जब एवरेज टोटल कॉस्ट की बात हो रही है तो कौन सी कॉस्ट की बात हो रही है? इकोनॉमिक कॉस्ट की, इंप्लिसिट कॉस्ट की, एक्सप्लिसिट कॉस्ट की या फिर अकाउंटिंग कॉस्ट की? सब बोल रहे हैं economic cost sir, economic cost. बहुत बढ़िया, I am proud of you, all of you. If price is greater than minimum average total cost, मतलब आप कॉस्ट से भी ज्यादा कमा रहे हो, इसका ये मतलब है कि आप पॉजिटिव इकोनॉमिक प्रॉफिट या फिर सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे हो। इसको बोलते हैं कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग होना। तो फिर आपको कोई ताकत नहीं है। बात समझ में आ गई? इतना छोटू सा बात तुमको समझ में आया? छोटू सा बात समझ में आया कि सर अगर फर्म केवल a firm should not produce, अगर वो अपनी टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी नहीं निकाल पा रही, इतनी बात समझ में आ रही? इतनी बात समझ में आ गई सर? ठीक है सर, बिल्कुल समझ में आ गई। अगर फर्म अपनी टोटल वेरिएबल कॉस्ट नहीं निकाल पा रही, टोटल वेरिएबल कॉस्ट या फिर बोलो average variable cost per unit की नहीं निकाल पा रही, तो उसको जो है प्रोड्यूस नहीं करना चाहिए, प्रोड्यूस नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। और अगर इस स्थिति में उसने बिजनेस बंद कर दिया, इसमें बिजनेस शटडाउन कर दिया, शटडाउन कर दिया, तो उसका जो लॉस होगा, जो लॉस होगा वो ऑपरेटिंग लॉस होगा, किसके बराबर होगा सर? वो बराबर होगा, बराबर होगा उसके फिक्स्ड कॉस्ट के बराबर, फिक्स्ड कॉस्ट के बराबर, फिक्स्ड कॉस्ट के बराबर होगा, जो कि चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जो कि चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बात समझ में आ रही है? हाँ सर बिल्कुल समझ में आ रही, कोई कोई कोनो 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 दिक्कत नहीं है सर, कोनो दिक्कत नहीं, कोनो दिक्कत नहीं है, ठीक है सर, ठीक है। अब अब आ जाते हैं दूसरे वाले प्रिंसिपल पर। क्या तुम दूसरे वाले प्रिंसिपल पर आ गए हो मेरे दोस्त? क्या तुम मेरे साथ प्रिंसिपल नंबर टू पर आ गए हो? प्रिंसिपल नंबर टू पर आ गए हो, प्रिंसिपल नंबर टू पर आ गए हो दोस्त, प्रिंसिपल नंबर टू पर आ गए हो तो बोलो जय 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 economics. देखो भैया यहां पर थोड़ा ध्यान से देखना, यहां पर थोड़ा ध्यान से देखना।
जय economics, जय मार्शल, ठीक है। The firm will be making maximum profit by expanding output to the level where marginal revenue is equal to marginal cost. Sir एक और प्रिंसिपल जो है समझ में आया आपको, एक और प्रिंसिपल समझ में आया सर। कौन सा प्रिंसिपल समझ में आया सर? कौन सा प्रिंसिपल समझ में आया सर? ये प्रिंसिपल ये बोल रहा है कि भैया आपको जो है, आपको जो है मैक्सिमम प्रॉफिट होगा, अपना आउटपुट आप इंक्रीज करते जाना, करते जाना, करते जाना, जब तक आपका मार्जिनल रेवेन्यू आपकी मार्जिनल कॉस्ट से बराबर ना हो जाए, मार्जिनल रेवेन्यू आपकी मार्जिनल कॉस्ट से बराबर ना हो जाए। ये तब तक हमको बोल रहा है कि तब तक आप अपना जो है, आप अपना जो है करते जाना, आउटपुट बढ़ाते जाना। अब ये ऐसा क्यों, अब ये ऐसा क्यों, why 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 is this, why is this, this, why is this, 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 ठीक है sir, this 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 हम पढ़ेंगे क्यों ऐसा क्यों। ये इसलिए बोल रहा है बिकॉज मार्जिनल रेवेन्यू जो है डाउनवर्ड स्लोप करता है, ये हमको पता है, हाँ सर। और मार्जिनल कॉस्ट जो है हमको पता है सर वो अपवर्ड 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 आता है सर, कॉस्ट अपवर्ड। इतनी बात समझ में आ रही है तुमको? हाँ सर। वैसे तो सर यू शेप होता है, मार्जिनल कर्व यू शेप होता है, लेकिन जनरली तो ऊपर ही आता है। अगर नॉर्मली अपन कंसिडर करें तो एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद तो ऊपर ही आता है, ठीक है सर। यहां पर देखो हमने एक ग्राफ बना रखा है, ये है मार्जिनल कॉस्ट, ये है मार्जिनल रेवेन्यू। मार्जिनल रेवेन्यू देखो तुम ध्यान से देख पा रहे हो कि मार्जिनल रेवेन्यू ऐसा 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 करके जाता है, ऐसे ऐसे करके जाता है। अपना मार्जिनल कॉस्ट कैसे कैसे करके जाता है सर? मार्जिनल कॉस्ट अपना ऐसे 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 करके जाता है, ऐसे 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 करके जाता है। तो ये यूं बोलना चाह रहे हैं, ये ऐसा बोलना चाह रहे हैं कि भाई साहब जब आप ऐसा ऐसा करके जाते हो ना, ऐसा ऐसा करके जाते हो ना, तो ये वाला जो पॉइंट है ना, यहाँ पर आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होता है, यहाँ पर आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होना होता है। ये लोग ऐसा बोलना चाहते हैं। अब ये ऐसा क्यों बोलना चाहते हैं वो अपन कॉन्सेप्चुअली समझने की कोशिश कर रहे हैं। देखो भाई ये लोग ऐसा क्यों बोलना चाह रहे हैं, they intersect each other at point E. Point E कौन सा है सर? ये पॉइंट ई है, point E where correspond to output Q. ये क्यू आउटपुट जब हम प्रोड्यूस करेंगे तो ये अपना मैक्सिमम प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन है, ये ऐसा बोलना चाहते हैं। इनकी बात अपन इतनी आसानी से नहीं मानेंगे, अपन इसकी थोड़ी सी डिटेलिंग करेंगे। देखो भाई जब क्या होता है, up to Q level of output, Q level of output marginal revenue is greater than marginal cost. देखो भैया यहां तक क्या हो रहा है, अगर मैं ये वाले पॉइंट को कंसिडर कर लूं आउटपुट ए को, यहां पर मार्जिनल रेवेन्यू बढ़ा है कि मार्जिनल कॉस्ट? मार्जिनल रेवेन्यू बढ़ा है कि marginal cost? Sir point F, point F marginal revenue का है, पॉइंट एफ मार्जिनल रेवेन्यू का है, ये वाले मार्जिनल रेवेन्यू का है, मतलब आपका मार्जिनल रेवेन्यू बढ़ा है और आपका मार्जिनल कॉस्ट कम है। पॉइंट ए पर क्या है सर? सर पॉइंट ए पर आपका मार्जिनल रेवेन्यू बड़ा है और आपका मार्जिनल कॉस्ट छोटा है। मार्जिनल रेवेन्यू किस पॉइंट पे जा रहा है सर? एफ वाले पॉइंट पर। मार्जिनल कॉस्ट किस पॉइंट ऑफ पॉइंट पर जा रहा है सर? जी पॉइंट पर। और एफ भाई साहब हमारे जी भाई साहब से ऊपर है, एफ भाई साहब हमारे जी भाई साहब से ऊपर है। क्या तुमको दिख रहा है सर? हाँ सर बिल्कुल दिख रहा है। मतलब आउटपुट ए पर, आउटपुट ए पर, आउटपुट ए पर हमारा मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट से बड़ा है, ठीक।
ठीक है, यहां पर देखो up to Q level output marginal revenue is greater than marginal cost and and output Q level they are equal, the marginal firm will maximising profit. वो यही बात बोली, यही बात बोल रहे हैं। अब देखना, for all levels, for all levels of output less than Q, additional unit of output add more to revenue than to cost, as their marginal revenue is more than marginal cost. मैंने यही बोला। And thus it will be profitable for the firm to produce them. The firm will be foregoing profit equal to the area E F G if it stops at output A. यहां पर देखो, यहां पर देखो, अगर फॉर एग्जाम्पल मैंने यहीं पर पॉइंट ए पर ही अपना प्रोडक्शन बंद कर दिया, अगर मैंने पॉइंट ए पर प्रोडक्शन बंद कर दिया तो मेरा मार्जिनल रेवेन्यू, मेरा मार्जिनल रेवेन्यू जो है और अभी एक्स्ट्रा आ सकता था जो कि मैं फॉरगोन कर रहा हूं। यहां पर इतना तो प्रॉफिट हो रहा है, इतना प्रॉफिट तो हो रहा है, लेकिन अगर मैंने पॉइंट ए पर ही स्टॉप कर दिया तो ये वाला जो एरिया है, कौन सा वाला एरिया सर, ये वाला, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया जो है ना, जो मैं एक्स्ट्रा कमा सकता था, जो मैं एक्स्ट्रा कमा सकता था वो मैंने छोड़ दिया। ए से क्यू तक अगर आता तो मैं वो वाला एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमा पाता, वो वाला एक्स्ट्रा प्रॉफिट मैं कमा पाता। जैसे जैसे मैं एडिशनल, एडिशनल यूनिट बेचता, ए पॉइंट से क्यू पॉइंट तक आता, तो हाँ मेरा मार्जिनल कॉस्ट तो इंक्रीज होता, मेरा मार्जिनल कॉस्ट तो इंक्रीज होता, मार्जिनल रेवेन्यू कम भी होता, लेकिन ये वाला जो प्रॉफिट है, ये वाला प्रॉफिट मेरे हाथ से चले जाता। इसीलिए बेटर है कि मैं एडिशनल यूनिट बनाऊं, इसीलिए ज्यादा बेटर है कि मैं एडिशनल यूनिट बनाऊं। क्या तुमको समझ में आ रहा है, फील आ रहा है? हाँ सर सही बात है। जब मैं ये ए वाले से क्यू वाले तक जाता, ए वाले से क्यू वाले तक जाता, ए वाले से क्यू वाले तक जाता, तो मेरा ये वाला जो प्रॉफिट है ना, ये वाला जो प्रॉफिट है ना मेरे को नहीं मिलता, ये वाला प्रॉफिट मेरे को नहीं मिलता अगर मैं इसको छोड़ देता तो, इसको मैं छोड़ देता तो। क्या सबको समझ में आया कि एक बार और बताऊं? जल्दी बताओ, क्या एक बार और बताऊं कि समझ में आ गया, पल्ले पड़ गया या नहीं पड़ा? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बोलो बोलो, जल्दी जल्दी बोलो बोलो, जल्दी जल्दी बोलो बोलो, जल्दी जल्दी बोलो बोलो। वंस मोर, वंस मोर, एक बार और, एक बार और तुम्हारे लिए, एक बार और तुम्हारे लिए। देखो भाई, अगर मैं बोलूं तुमको कि पॉइंट ए इतना ही आउटपुट बनाओ, क्यू वाला बनाने की जरूरत नहीं है, क्यू वाला बनाने की जरूरत नहीं है, पॉइंट ए वाला ही आउटपुट बनाओ, ये आउटपुट है हमारा पॉइंट ए, इतना ही बनाओ। तो अभी तुमको कितना कॉस्ट आ रहा है सर? ये मार्जिनल रेवेन्यू वाला कर्व है, ये वाला मार्जिनल रेवेन्यू वाला कर्व है, देखो ये नीचे की तरफ आ रहा है ना, ये वाला कर्व है, मतलब इतना तुम्हारा मार्जिनल रेवेन्यू है, और ये वाला मार्जिनल कॉस्ट वाला कर्व ये है, और ये वाला मार्जिनल कॉस्ट ये है। ए पॉइंट पे तो अलग से ही हमको दिख रहा है कि मार्जिनल रेवेन्यू बड़ा है भाई साहब, मार्जिनल रेवेन्यू बड़ा है, मार्जिनल कॉस्ट छोटा है।
दिख रहा है तुमको मार्जिनल रेवेन्यू बड़ा है और हमारा मार्जिनल कॉस्ट, हमारा मार्जिनल कॉस्ट छोटा है। तो भाई अगर तुमको अलग से दिख रहा है कि मार्जिनल रेवेन्यू तुम्हारा बड़ा है, मार्जिनल कॉस्ट छोटा है, तो भैया एडिशनल इनपुट बनाओ ना। अगर तुमने मान लो एडिशनल बनाया, तुम क्यू तक गए, तुम क्यू तक गए, तो तुम मान लो तुम क्यू तक गए तो तुम्हारा रेवेन्यू तो थोड़ा सा कम होगा, रेवेन्यू तो कम होगा, मार्जिनल कॉस्ट भी बढ़ेगी, लेकिन इसको बढ़ाने से ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंस है, यही तो तुम अर्न करोगे। अगर ए पॉइंट से क्यू पॉइंट तक गए तो, ए पॉइंट से क्यू पॉइंट तक गए तो ये वाला ही तो प्रॉफिट अर्न करोगे। अगर मान लो तुमने ए पॉइंट पर खत्म कर दी दुनिया, ए पॉइंट तक ही कमाया, ए पॉइंट तक ही बनाया, तो क्या तुम ये वाला प्रॉफिट कमा पाओगे जो कि मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट का डिफरेंस है? यही तो डिफरेंस है। देखो इस वाली लाइन में और इस वाली लाइन में क्या डिफरेंस है, इस वाली लाइन में और इस वाली लाइन में यही तो डिफरेंस है, और यही तो मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट में डिफरेंस है सर, यही तो डिफरेंस है। हाँ सर बिल्कुल समझ में आया, ये वाला प्रॉफिट मैं नहीं कमा पाऊंगा, ये वाला प्रॉफिट मैं नहीं कमा पाऊंगा, इसीलिए मेरे को ए से लेकर क्यू तक जाना है। अब तुमको समझ में आया या नहीं आया, जल्दी जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी बता दो। हाँ सर समझ में आया या नहीं आया। इसीलिए हम बोल रहे हैं कि हमको मार्जिनल कॉस्ट और मार्जिनल रेवेन्यू जहां इंटरसेक्ट करे वो वाला, वो वाला काम करना है सर, वो वाला काम करना है। क्या तुमको समझ में आ गया दोस्त? जल्दी जल्दी बताओ समझ में आया या नहीं आया, जल्दी जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी बता दो सर, क्लियर है कि नहीं? अगर फिर भी नहीं आया तो एक बार और बताऊंगा, क्लियर नहीं है तो फिर भी बोलोगे तो बताऊंगा। ये ए पॉइंट तक प्रोड्यूस को क्यों करें जब हम क्यू तक कर सकते हैं और ये वाला प्रॉफिट कमा सकते हैं, ये वाला प्रॉफिट हम कमा सकते हैं। आ गया सर, आ गया। सिमिलरली, सिमिलरली बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया। सिमिलरली, सिमिलरली प्रॉफिट हमारे फॉल होंगे अगर ग्रेटर आउटपुट देन OQ हम कमाएंगे, as they will add more to cost than to revenue on the units O to B, the firm will be incurring a loss equal to EHI. To conclude, firm will be maximizing profit at the point of marginal revenue is equal to marginal cost. ये क्या बोलना चाहते हैं, ये देखो तुमको जो है मैं ग्राफ में ही बता देता हूँ, ये जो है मैं ग्राफ पे ही बता देता हूँ। मेरी बात सुनो, ध्यान से सुनो, मेरी बात ध्यान से सुनो। अगर मैं तुमको बोलूं कि नहीं भाई मेरे को जो है बी वाला आउटपुट बनाना है, मेरे को बी बनाना है, क्यों तो तुमने बना लिया, यहाँ पर तुम्हारा प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो गया। अब मेरे को बताओ मैं बी क्यों ना बनाऊं, बी क्यों ना बनाऊं, बी क्यों ना बनाऊं, बताओ बताओ मैं बी क्यों ना बनाऊं? सर बी इसलिए मत बनाओ बिकॉज यहां पर आप देखो आपका मार्जिनल कॉस्ट कितना है, ये वाला ग्राफ है मार्जिनल कॉस्ट का, ये वाला ग्राफ है मार्जिनल कॉस्ट का, हाँ सर मार्जिनल कॉस्ट का ये वाला ग्राफ है। और मार्जिनल कर्व का हमारा कौन सा, मार्जिनल रेवेन्यू का कौन सा ग्राफ है सर? मार्जिनल रेवेन्यू का ये वाला ग्राफ। सर इस पॉइंट पर क्या हो रहा है, एट आउटपुट लेवल बी आपकी मार्जिनल रेवेन्यू तो इतना ही है, मार्जिनल रेवेन्यू तो आपका इतना ही है, लेकिन आपकी मार्जिनल कॉस्ट कितना है सर? मार्जिनल कॉस्ट इतना है, मतलब ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है सर ये तो लॉस है, ये तो लॉस है। तो मैं क्यों, मुझे बताओ मैं क्यों आखिर क्यों क्यों क्यों, मेरे को रीजन दो आखिर मैं क्यों बनाऊं एक्स्ट्रा जिससे मेरे को लॉस हो। ये मेरा लॉस हो रहा है, ये मेरा लॉस हो रहा है, इसीलिए मैं बोलूंगा कि भाई पीछे आ जा, भाई पीछे आ जा, इतना मत बना, इतना मत बना, पीछे आ जा, इतना मत बना, तू पीछे आ जा, इतना आउटपुट मत बना, तू पीछे आ जा। ये हमारा टोटल प्रॉफिट है, देखो ये टोटल प्रॉफिट है हमारा। जब तक हमारा क्यू था यहाँ पर प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा था as marginal revenue was more than marginal cost, और यहाँ पर हमारा प्रॉफिट डिक्रीज हो रहा था बिकॉज यहाँ पर मार्जिनल कॉस्ट भाई साहब हमारा बड़ा हो गया। अब जो लोग मुझे अभी अभी जुड़े हैं वो ध्यान से, हम पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज करने वाले हैं मेरे दोस्तों। मेरे दोस्तों क्या तुमको ये समाप्ति दिखी? क्या तुमको समाप्ति दिखी? यहाँ पर मैंने तुमको बोल दिया हैप्पी लर्निंग, और ये वाला चैप्टर भी हमारा दोस्त खत्म हो चुका है, ये वाला चैप्टर भी खत्म हो चुका है। एक बार तालियां बचा दी जाए सबके लिए कि हाँ सर हमने कॉन्सेप्चुअल वाइज, कॉन्सेप्चुअल वाइज इसको भी निपटा दिया है, कॉन्सेप्चुअली हमने इसको भी निपटा दिया है। क्या बोलो साथियों, साथियों क्या तुमको चैप्टर समझ में आया क्या? ओहो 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 ओहो, चैप्टर खत्म हो गया है दोस्तों, पानी पी लो। चैप्टर खत्म हो गया है, पानी पी ली जाए, पानी पी लो दोस्तों। अच्छे से कॉन्सेप्चुअली पूरा समझ में आया? कोई, कोई भी कंफ्यूजन हो तो पूछ लो, क्योंकि अब हम जा रहे हैं रिवीजन पर। हम करेंगे रिवीजन, हम करेंगे revision, revision revision revision, revision आला रे आला, रिवीजन आला, रिवीजन आला, रिवीजन। जल्दी से एक बार मैं मैसेज भी कर देता हूँ। ओहो ओहो, ये तो शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया, इतना मस्त चैप्टर। हाँ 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 हाँ, बिल्कुल मस्त मस्त चैप्टर था, बिल्कुल मस्त चैप्टर था, सब कुछ परफेक्ट है, बिल्कुल समझ में आया है। वीडियो को जरूर लाइक कर देना, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अब हम इसको एक बार अच्छे से निपटा देंगे, शांतिपूर्ण तरीके से निपटा देंगे, ताकि जो है, ताकि रे, ताकि रे तुमको जो है जीवन में मजा आ जाए, ताकि जीवन में तुमको मजा आ जाए, जीवन में मजा आ जाए, जीवन में मजा आ जाए, जीवन में मजा आ जाए। अब मेरे को इस वाले चैप्टर को, इस वाले चैप्टर को इस हिसाब से पढ़ाना है कि तुम इसको बाद में यूज कर पाओ।
सर सुबह से economics की क्लास का ही वेट रहता है। अह अह ऐसा मत कहो, दूसरा चैप्टर भी करना है, दूसरा सब्जेक्ट भी पढ़ना, पर ऐसा नहीं करना कि भाई यही यही पढ़ रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी ना करना, वरना आपकी सेहत के लिए जो है economics में तो तुम बहुत खतरनाक मार्क्स ले आए ना। हाँ सर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अब मैं तुम्हारे को तुमको जो है एक वीडियो तुमको अच्छी से मिल जाए, एक वीडियो तुमको अच्छी से मिल जाए, ऐसा मेरा प्रयत्न है कि भैया तुम बाद में भी उसको यूज़ कर पाओ, ऐसी जो है मैं सोच रहा हूँ वीडियो तुमको मिल जाए। ठीक है सर, क्या पूरा क्लियर दिख रहा है? क्या सब कुछ ठीक है? क्या हम पूरा revision एक साथ कर लें? क्या हम पूरा revision एक साथ कर लें? क्या पूरा revision हम एक साथ कर लें? जल्दी जल्दी बताओ, पूरा revision हम एक साथ कर लें। अब मेरे को अपना इसमें बेस्ट देना पड़ेगा, because क्या है कि ये वाली वीडियो तुमको आखिरी दिन काम में आए, ऐसा कुछ कार्यक्रम में जमाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि इसको हम रिकॉर्ड कर लें अच्छी तरीके से और ये आपको बाद में काम आ जाए। ठीक है सर, बिल्कुल बिल्कुल परफेक्ट। क्या आप भी तैयार हैं मेरे साथ? क्या आप भी तैयार हैं? Ready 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 for the mega revision? क्या आप भी तैयार हैं? हाँ सर बिल्कुल तैयार हैं, हम भी तैयार हैं, आप भी तैयार हो जाइए। ठीक है, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मेरी बातों को ध्यान से सुनना तुम, मेरी बातों को ध्यान से सुनना। ठीक है, तो I count three till one two and three and will go in this. हाँ तो दोस्तों हम आ चुके हैं एक फिर से फटाफट revision वाली सीरीज पर, जहां पर हम रिवाइज करने वाले हैं price determination in different market. Price determination in different market मतलब कि अलग-अलग जो मार्केट्स होते हैं उसमें हम प्राइस कैसे डिटरमाइन करते हैं और डिफरेंट टाइप्स ऑफ मार्केट क्या होते हैं, इस वाले revision में तुमको जानने को मौका मिलेगा। सबसे पहले ये बात जान लो कि भैया प्राइस हमारी क्या होती है। प्राइस कुछ भी नहीं होती sir, it is just a money value जो हम अलग-अलग चीजों को देखते हैं ताकि हम पता कर पाए कि हमको किस प्रोडक्ट के लिए कितना देना है और वो हमको कितना सेटिस्फेक्शन वगैरह देगा। अब economics में बेसिकली दो प्रकार की वैल्यूएशन की बात होती है सर, एक होता है वैल्यू इन यूज और एक होता है वैल्यू इन एक्सचेंज। एक होता है वैल्यू इन यूज और एक होता है value in exchange. Sir value in use जो होता है, वैल्यू इन यूज जनरली होता है यूजफुलनेस या फिर यूटिलिटी हमको वो कितनी दे, यूजफुलनेस या फिर यूटिलिटी हमको कैसी दे, जो कि हमने कार्डिनल मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी में देखा था कि भैया हमको मेजरमेंट कितनी यूटिलिटी मिलती है, वैल्यू इन यूज जनरली ये देखने की कोशिश करता है। लेकिन हम economics में ज्यादा जो है इंपॉर्टेंस नहीं देते वैल्यू इन यूज को, हम ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं वैल्यू इन एक्सचेंज को या फिर इकोनॉमिक वैल्यू को, because वही बताता है कि हमको उस प्रोडक्ट को लेने के लिए क्या एक्सचेंज करना पड़ेगा। हमारे लिए economics में ज्यादा जरूरी हो जाएगा value in exchange. Value in exchange MCQ में आ सकता है, ज्यादा जरूरी हमारे लिए क्या है सर, वैल्यू इन एक्सचेंज है। वैल्यू इन यूज को हम ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते। जो सर मार्केट इकोनॉमी की अगर बात करूं तो जो अमाउंट होता है, करेंसी होती है, it is a universal accepted measurement of an economic value. जो हमने इकोनॉमिक वैल्यू की बात करी, वैल्यू इन एक्सचेंज की बात करी, करेंसी जो होती है हमारा यूनिवर्सल एक्सेप्टेड मेजरमेंट है, ठीक है सर। इन economics जैसा कि मैंने कहा, we are generally concern concern with exchange value. यहां पर हम जो है सेंटिमेंटल वैल्यू, जो हमारी सेंटिमेंटल वैल्यू होती है, जो इमोशनल वैल्यू होती है ना, उसको भी हम ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका दोस्त आए, वो बोले कि भाई तेरा आईफोन मेरे को दे दे, तेरा आईफोन मेरे को दे दे, मैं तेरे यहाँ पांच साल दस साल जिंदगी भर नौकर बनने के लिए तैयार हूं, तो हम उसको बोलेंगे भग यहाँ से, मैंने economics पढ़ा है और सेंटिमेंटल वैल्यू को जो है मैं ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता हूं। सर एक्सचेंज वैल्यू कैसे डिटरमाइन होती है? एक्सचेंज वैल्यू या फिर बोलो इकोनॉमिक वैल्यू कैसे डिटरमाइन होती है? जब sir goods and services market में मिलती है, जुलती है, बायर सेलर सब मिलते हैं सर, तब एक्सचेंज वैल्यू डिटरमाइन होती है। सर इसके बाद अगर सेकंड हैंड कार्स का मार्केट है तो सर उसको भी हम मार्केट बोलेंगे, वहां पर भी प्राइस डिटरमाइन होती है। ऐसा नहीं कि ऑनलाइन मार्केट अलग हो गया, ऑफलाइन मार्केट अलग हो गया, सारे मार्केट्स की बात की जाती है जब हम मार्केट की बात करते हैं। सर कॉमन एलिमेंट्स क्या होते हैं मार्केट के? सर कॉमन एलिमेंट्स होते हैं सर जहां बायर्स एंड सेलर्स हो, जहां पर प्रोडक्ट हो, बार्गेनिंग पावर हो, नॉलेज हो और एक प्राइस हो जहां पर इंटरेक्ट कर पाए सारे लोग। सर क्लासिफिकेशन ऑफ मार्केट की हम बात करें तो यहां पर बेसिकली क्लासिफाई कर रहे हैं मार्केट दो प्रकार से, प्रोडक्ट मार्केट और एक factor market. Sir product market मेरे को याद आ रहा है, प्रोडक्ट मार्केट वो मार्केट होता है जो नॉर्मल कंज्यूमर्स का मार्केट होता है, हम जैसे लोगों का मार्केट होता है। सर ग्रोसरी की दुकानें, रिटेल्स की दुकानें, स्टेशनरी की दुकानें, प्रोडक्ट मार्केट हमारा है सर। और फैक्टर मार्केट किसको बोलते हैं सर? फैक्टर मार्केट उन लोगों का है जो हमारे लिए ये चीजें बनाते हैं, जैसे सर फर्म्स, फर्म्स वगैरह ये चीजें जो बनाता है ना, उनके लिए फैक्टर मार्केट हो गया। जैसे कि लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर का जो मार्केट है उसको हम फैक्टर मार्केट बोलेंगे। और जहां पर सर फैक्टर मार्केट में जो प्राइजेस होती है उसको हम फैक्टर प्राइजेस बोलते हैं। अच्छा अच्छा सर एमसीक्यू भी यहाँ पर हमको रिवाइज हो रहे हैं। हाँ सर फैक्टर प्राइजेस बोलते हैं, ध्यान देना जब तुम नोट्स पढ़ोगे तो तुमको ये चीजें ध्यान आ जाएगी। सर जो प्राइजेस होते हैं, जो प्राइजेस होते हैं फैक्टर मार्केट में उसको हम क्या बोलते हैं सर? फैक्टर प्राइजेस बोलते हैं, ठीक है सर।
सर अब अलग अलग क्लासिफिकेशन हम मार्केट के करते हैं, जैसे कि सर जैसे कि geographical area, time, nature of transaction, regulation, volume of business, type of competition, etcetera etcetera etcetera. Sir geographical area की बात करें ना तो हम चार प्रकार से मार्केट को क्लासिफाई कर सकते हैं। जैसे सर लोकल मार्केट, जो सर मैं जाता हूँ सामान खरीद के आ जाता हूँ, जो लोकल एरिया में होता है, सब्जी वगैरह बेचता है, जो मेरे बाल काटता है सर, हेयर ड्रेसेस वाला, वो लोकल मार्केट में आता है। Sir regional market, sir regional market जो एक रीजन में होता है, कुछ स्टेट्स में होता है, कुछ सिटीज में होता है, जो कुछ क्लस्टर ऑफ स्टेट्स में होता है सर, उसको हम रीजनल मार्केट बोलते हैं। जैसे कि सर मैंने ऋषिकेश, हरिद्वार में जो मार्केट देखता हूँ, जो रीजनल मार्केट है, जो रिलीजन के हिसाब से भी जो काम करते हैं, उसको हम रीजनल मार्केट बोलते हैं। सर नेशनल मार्केट इसको बोलेंगे जो सर एक पूरी कंट्री में काम कर रहा है। जैसे कि हमारा हिंदी बुक्स का जो हिंदी बुक्स है वो पूरे इंडिया में चलती है, it is limited to national boundaries. International कौन हिंदी की बुक्स ज्यादा पढ़ेगा, कुछ लोग पढ़ेंगे, ज्यादा नहीं पढ़ेंगे। सर इंटरनेशनल मार्केट क्या होगा? सर इंटरनेशनल मार्केट वो मार्केट होगा जहां पर चीजें इंटरनेशनली एक्सचेंज होगी। सर जैसे गोल्ड का मार्केट, सिल्वर का मार्केट, सर इंटरनेशनली जहां पर एक्सचेंज होती है चीजें, उसको हम इंटरनेशनल मार्केट बोलते हैं। ठीक है sir. On the basis of time, sir on the basis of time भी है सर हम अलग अलग तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं। जैसे sir very short period market, very short period market क्या होता है सर, जहां पर हमारी सप्लाई फिक्स होती है, हम सप्लाई को हिला नहीं हिला ढुला नहीं सकते। जैसे हमने एग्जांपल लिया था, हम सुबह उठ के गाय को नहीं बोल सकते कि आज तो हमारे गांव में भाई साहब भंडारा है, भंडारा, और भंडारे में बना रहे हैं खीर, गाय साहेब गाय साहेब आप जो है आज 40-50 लीटर ज्यादा दूध दे दो, तो गाय बोलेगी एक लाख की देगी और बोलेगी जा भाग यहाँ से, हम सप्लाई नहीं बढ़ा सकते बिकॉज हम वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट में है। फिश की डिमांड, फिश की सप्लाई, एग की सप्लाई, फ्रूट की सप्लाई, मिल्क की सप्लाई नहीं बढ़ाई सकती सर। सर सप्लाई यहाँ पर फिक्स है, वेरी शॉर्ट पीरियड में हम सप्लाई नहीं बढ़ा सकते। इसी के कारण जो प्राइस डिटरमाइन होती है, इसी के कारण जो प्राइस डिटरमाइन होती है वेरी शॉर्ट पीरियड में, वो डिमांड की वजह से होती है। अगर ज्यादा डिमांड आई, ज्यादा अगर दूध की डिमांड आई तो प्राइस बढ़ जाएगी। सर शॉर्ट पीरियड मार्केट क्या होता है? सर शॉर्ट पीरियड मार्केट वो मार्केट होता है जहां पर जहां पर आप सप्लाई थोड़ी बहुत बढ़ा सकते हैं, लेकिन सप्लाई केवल एक चीज से बढ़ा सकते हैं। किससे सर? वेरिएबल फैक्टर को इंक्रीज करके। वेरिएबल फैक्टर क्या होता है सर? लेबर, लेबर को इंक्रीज करके हम बढ़ा सकते हैं, अपनी जो है सप्लाई बढ़ा सकते हैं, लेकिन आप ज्यादा नहीं बढ़ा सकते, एक लिमिटेड ही बढ़ा सकते हैं। सर लॉन्ग पीरियड क्या होता है? Long period market, sir long period market वो मार्केट होता है जहां पर आप अपनी सप्लाई को बढ़ा सकते हैं और सारे फैक्टर्स को चेंज करके, ऑल फैक्टर्स को आप चेंज कर दीजिए तो आपका लॉन्ग पीरियड मार्केट आ जाएगा। आप अपने स्केल को बढ़ा सकते हैं, यहाँ पर लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम प्राइस आएगी because supply demand long run में इंटरेक्ट करेंगे और मैच करेंगे और इक्विलिब्रियम प्राइस लाने की कोशिश करेंगे। ठीक है sir. Sir very long period क्या होगा सर? इसमें नेशनल फिनोमिनाज आ जाते हैं, population, capital supply, supply of raw material, ये सारी चीजें इंटरेक्ट करती है और हमको वेरी लॉन्ग पीरियड वाली फील देती है। ठीक है सर। नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन की अगर बात करें तो बेसिकली दो प्रकार के हमारे ट्रांजैक्शन होते हैं सर, स्पॉट या फिर कैश मार्केट। स्पॉट और कैश मार्केट क्या होता है सर? जहां पर हमारा मार्केट इंटरेक्ट करता है और उसी के टाइम पर डिलीवरी और पेमेंट सेटल हो जाता है। डिलीवरी और पेमेंट उसी टाइम पर सेटल हो रहा है तो उसको हम बोलेंगे स्पॉट या फिर कैश मार्केट। जैसे मंडी में होता है, अपना अपना किसान भाई मेहनत करके मजदूरी करके जब फसल लेके जाता है मंडी में और उसी टाइम पर उसको भाव मिल जाता है, उसी टाइम पर एक्सचेंज हो जाता है, उसी टाइम पर डिलीवरी ली जाती है, तो उसको हम बोलते हैं स्पॉट या फिर कैश मार्केट। सर फॉरवर्ड और फ्यूचर मार्केट क्या होता है? सर फॉरवर्ड और फ्यूचर मार्केट मैंने तो वैसे डिटेल में एक्सप्लेन किया था, लेकिन तुम बस इतना समझ लो कि भैया हम आज बैंक के पास गए और उसको बोला कि भैया फ्यूचर में मेरे को इतने डॉलर तुमसे चाहिए और आज सौदा कर लो, मतलब क्या डिलीवरी फ्यूचर में होने वाली है लेकिन कमिटमेंट मैंने आज दे दिया, डिलीवरी फ्यूचर में होने वाली है लेकिन कमिटमेंट अगर मैंने आज दे दिया तो उसको हम बोलेंगे फॉरवर्ड या फिर फ्यूचर मार्केट, फॉरवर्ड या फिर फ्यूचर मार्केट। ठीक है सर। सर रेगुलेशन के बेसिस पर भी दो प्रकार के मार्केट मुझे दिखने को मिल रहे हैं। सर रेगुलेटेड मार्केट मतलब सर स्टॉक एक्सचेंज वाला मार्केट जहां पर बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस पर काम होता है, सेबी, एलओडीआर वगैरह सारे रेगुलेशंस पर काम, उसको हम रेगुलेटेड मार्केट बोलते हैं। सर अनरेगुलेटेड मार्केट सर मतलब वो जो वीकली हाट बाजार लगता है, सब्जी बाजार लगता है, जो कोई कोई नहीं बोलता, जैसे फिश मार्केट वगैरह, अनरेगुलेटेड मार्केट, कोई भी इसको रेगुलेट नहीं कर रहा, उसको हम बोलते हैं unregulated market. Sir volume of business पर दो प्रकार के मार्केट होते हैं सर, एक होलसेल मार्केट और एक रिटेल मार्केट। होलसेल मार्केट मतलब जहां पर लार्ज क्वांटिटी में सामान की बेची और खरीदी होती है, उसको हम होलसेल मार्केट बोलते हैं। और रिटेल मार्केट सर जो छोटा मोटा रिटेल क्वांटिटी में बेचता है उसको हम रिटेल मार्केट बोलते हैं। ओके सर, ठीक है। Sir on the basis of competition हम अलग अलग प्रकार के हमारे मार्केट बनते हैं sir. Perfect competition, monopolistic, monopoly, oligopoly. Perfect competition मतलब सर यहां पर ये टेबल देख लो, मोनोपोली परफेक्ट कंपटीशन में मतलब सेलर जो होंगे हमारे बहुत ज्यादा होंगे, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में परफेक्ट कंपटीशन के नतीजे थोड़े से कम होंगे लेकिन यहां पर भी बहुत होंगे। ओलिगोपोली में तो बस दो चार जो है अपने सेलर होंगे और मोनोपोली में तो केवल एक होगा। सर परफेक्ट कंपटीशन में हमारी जो डिमांड होती है, जो हमारी डिमांड होती है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होती है सर, ये इन्फिनिटी होती है। इसका ग्राफ भी मेरे को याद आ रहा है सर, ऐसे करके हमारा डिमांड का ग्राफ बनता है। यहाँ पर प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन नहीं होता, एक जैसा प्रोडक्ट होता है, जैसे पेट्रोल पंप पे हम एग्जांपल देख सकते हैं, परफेक्ट कंपटीशन है। सर मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में क्या होगा सर, प्रोडक्ट में थोड़ा सा डिफरेंस होगा, जैसे हेयर ऑयल का हम एग्जांपल ले सकते हैं, अलग अलग ब्रांड्स वाले जो है बना रहे हैं, उसको प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन हम बोलेंगे। सर प्राइस इलास्टिसिटी यहाँ पर बहुत ज्यादा होगी, यहाँ पर इलास्टिसिटी होगी वो ग्रेटर देन वन होगी, यहाँ पर इलास्टिसिटी जो होगी ना वो ग्रेटर देन वन होगी। हाँ सर, इलास्टिसिटी यहाँ पर ग्रेटर देन वन होगी। और यहाँ पर ओलिगोपोली में इलास्टिसिटी क्या होगी सर, कम होगी, लेस देन वन होगी। और मोनोपोली में भी इलास्टिसिटी कम होगी बिकॉज यहाँ पर इतने ज्यादा लोग ही नहीं है, प्लेयर्स ही नहीं है जो कि इतना खेल पा रहे हैं। सर अगर मैं डिग्री ऑफ कंट्रोल की बात करूं तो यहाँ पर परफेक्ट कंपटीशन में तो मैं कंट्रोल नहीं कर सकता प्राइस को, I am a price taker. यहाँ पर एमसीक्यू आ सकता है क्या सर, यहाँ पर मैं प्राइस टेकर हूं, प्राइस टेकर हूं, हमेशा याद रखना I am a price taker. यहाँ पर सर मैं प्राइस को थोड़ा कंट्रोल कर सकता हूं, यहाँ पर भी कंट्रोल कर सकता हूं। मोनोपोली में तो भैया अपुन ही है, अपुन ही है जो बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं और सारा काम कर रहे हैं, तो मोनोपोली में तो भाई मेरा बहुत हद तक कंट्रोल रहेगा। ठीक है सर।
इसके इसके बाद सर आपने समझाया था हमको total revenue, average revenue, marginal revenue क्या होता है। सर टोटल रेवेन्यू कुछ भी नहीं होता, टोटल रेवेन्यू कुछ भी नहीं होता। जब आप प्राइस को प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको टोटल रेवेन्यू आ जाता है। टोटल रेवेन्यू को सेल्स भी कहा जाता है, टर्नओवर भी कहा जाता है, ठीक है सर। सर अगर आपका टोटल रेवेन्यू जो है इंक्रीज होता जा रहा है, आपकी जो डिमांड कर्व ऐसा है, मतलब आपकी प्राइस कम हो रही है तो क्वांटिटी सेल्स होना ज्यादा हो रही है, तो आपका टोटल रेवेन्यू का ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। जैसे जैसे आप आउटपुट को और ज्यादा सेल करोगे आपका टोटल रेवेन्यू इंक्रीज होता जाएगा, मतलब इसमें हो गई डायरेक्ट रिलेशनशिप, इसमें हो जाती है डायरेक्ट रिलेशनशिप, ठीक है सर, समझ में आ गया, कोई दिक्कत वाली बात। सर एवरेज रेवेन्यू क्या होता है? सर जब आप टोटल रेवेन्यू को डिवाइड कर देते हो नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड से, नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड से, तो आपका आ जाता है क्या, आपका सर एवरेज रेवेन्यू आ जाता है, ठीक है सर, एवरेज रेवेन्यू आ जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सर एक और बात ध्यान रखना, अगर मैंने टोटल रेवेन्यू को मान लो फॉर एग्जांपल सेल्स को अगर मैं नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर दूं, नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर दूं, तो तुमको नहीं लगता प्राइस आ जाएगी? तुमको नहीं लगता प्राइस आ जाएगी? हाँ, इसीलिए तो हम बोलते हैं कि average revenue is equal to price, average revenue is equal to price. ये तुमको एमसीक्यू में आ सकता है भाई साहब, याद रखना। सेल्स को जब नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर दिया तो एवरेज रेवेन्यू आ जाएगा। टोटल रेवेन्यू कुछ भी नहीं है, सेल्स ही तो है। सेल्स को जब आप नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर देते हो तो प्राइस आता है, और प्राइस कुछ भी नहीं है, एवरेज रेवेन्यू और प्राइस एक ही बात है, और हम उसको ऐसे ही लेकर चलते हैं। सर मार्जिनल रेवेन्यू क्या होता है? सर मार्जिनल रेवेन्यू मुझे याद आ रहा है, marginal revenue is the change in the total revenue. जब टोटल रेवेन्यू में जो हम चेंज देखते हैं वो होता है हमारा मार्जिनल रेवेन्यू। जब मैं एक एडिशनल यूनिट जो सेल करूं उससे जो मेरे को रेवेन्यू जनरेट हो रहा है उसको हम मार्जिनल रेवेन्यू कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल सर हजार यूनिट को सेल किया मैंने, हजार रुपए मिले मैंने, अगर सौ यूनिट सेल करी, हजार रुपए मिले अगर मैंने सौ यूनिट सेल करी, और उसके बाद मेरे को बारह सौ रुपए मिले अगर मैंने एक सौ एकवीं यूनिट सेल करी, मतलब मैंने जो एक एडिशनल यूनिट सेल करी उससे मेरे को कितना रेवेन्यू हुआ मेरे दोस्त? सर बारह सौ माइनस हजार, that is two hundred, two hundred is my marginal revenue, ठीक है सर। इसके बाद सर आपने ये जो है बहुत अच्छी जो है ग्राफ और टेबल वगैरह बना रखी है जिससे मैं बहुत अच्छे से समझ सकता हूँ। देखो यहाँ पर जैसे मैं यूनिट बढ़ाता जा रहा हूँ, यूनिट जैसे जैसे मैं बढ़ाता जा रहा हूँ मेरा टोटल रेवेन्यू इंक्रीज होता जा रहा है, टोटल रेवेन्यू मेरा इंक्रीज होता जा रहा है, इंक्रीज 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 होता जा रहा है। यहाँ पर वो फिर हमारा बराबर हो गया, फिर यहाँ से डिक्रीज डिक्रीज होते जा रहा है। एवरेज रेवेन्यू कुछ भी नहीं है, प्राइस के बराबर होता है। ये हम कैसे निकाल सकते हैं? टोटल रेवेन्यू को आप डिवाइड कर दो नंबर ऑफ यूनिट से तो आ जाएगा, जैसे ten divided by one ten, eighteen divided by two nine, twenty four divided by three eight, ऐसे करके आपका एवरेज रेवेन्यू आ जाएगा। मार्जिनल रेवेन्यू कुछ भी नहीं है सर, टोटल रेवेन्यू इसके ऊपर वाला टेन माइनस जीरो तो टेन आ गया। सर यहाँ पर एटीन माइनस टेन कितना आ गया, एटीन माइनस टेन कितना आ गया एट, यहाँ पर कैसा आया ट्वेंटी फोर माइनस एटीन तो हमारा सिक्स आ गया। ऐसे ऐसे करके हमारा मार्जिनल रेवेन्यू भी आ जाएगा, ठीक है सर। ये ग्राफ समझ में आ गया हमको, आपने कैसे समझाया। अब ये ये टेबल समझ में आ गई, ये ग्राफ समझो। अब मेरी बात सुनो, यहाँ पर ध्यान से अब ध्यान देने वाली बात है। जब आप जब आपको पता है कि यार आप इम्परफेक्ट कंपटीशन में हो, इम्परफेक्ट कंपटीशन मतलब क्या सर? इम्परफेक्ट कंपटीशन मतलब होता है कि हमको प्राइस रिड्यूस करनी पड़ेगी अगर मेरे को डिमांड इंक्रीज करनी है, या फिर मेरे को प्राइस इंक्रीज करनी, अगर मैंने प्राइस इंक्रीज करी तो मेरी डिमांड रिड्यूस हो जाएगी। अगर आप इस वाले कंपटीशन में हो दोस्त, अगर आप इस वाले कंपटीशन में हो दोस्त, तो यहाँ पर आपको प्राइस रिड्यूस करनी पड़ रही है, हाँ सर प्राइस रिड्यूस करनी पड़ रही है, जब भी जब भी जब भी प्राइस रिड्यूस कर रहा हूं तो ही मेरा टोटल रेवेन्यू ऊपर जा रहा है, तो ही मेरा टोटल रेवेन्यू ऊपर जा रहा है। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप हो इंपरफेक्ट कंपटीशन में, और जब ऐसा कंपटीशन हो तो हम रिलेशनशिप की अगर बात करें, हम रिलेशनशिप की बात करें तो भाई मेरी बात ध्यान से सुनना। देखो एक तो बात यह है कि एवरेज रेवेन्यू जो होगा आपका, average revenue curve slope downward करेगा, मतलब ये इनवर्स रिलेशनशिप बताएगा किसमें, प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में, जो कि मैंने कहा कि भैया तुमको प्राइस रिड्यूस करनी पड़ेगी अगर डिमांड को इंक्रीज करना हो तो। पहली बात तो समझ में आ गई सर, एवरेज रेवेन्यू कर्व जो होगा मेरा नीचे की तरफ जाएगा, एवरेज रेवेन्यू कर्व जो है मेरा नीचे की तरफ जाएगा, एवरेज रेवेन्यू कर्व मेरा नीचे की तरफ जाएगा। सर एवरेज रेवेन्यू कौन सा है सर, ये एवरेज रेवेन्यू, सर ये है मेरा एवरेज रेवेन्यू। क्या तुमको एवरेज रेवेन्यू दिखा? हाँ सर एवरेज रेवेन्यू दिख गया मुझे, एवरेज रेवेन्यू दिख गया सर, ये रहा मेरा एवरेज रेवेन्यू जो कि नीचे की तरफ जाएगा बिकॉज यहाँ पर इनवर्स रिलेशनशिप देखने को मिल रही है। सर दूसरी लाइन आप बोल रहे हो, दूसरी लाइन बोल रहे हो कि सर मेरा मार्जिनल रेवेन्यू जो कर्व होगा वो एवरेज रेवेन्यू के नीचे होगा। सर जो मेरा मार्जिनल रेवेन्यू कर्व होगा ये एवरेज रेवेन्यू के नीचे होगा, एवरेज रेवेन्यू के नीचे होगा। क्यों नीचे होगा भाई, नीचे क्यों होगा? बिकॉज मार्जिनल रेवेन्यू डिक्लाइन होगा ज्यादा rapidly than average revenue. Total revenue increases यहां पर हमारा इसलिए हो रहा है बिकॉज हमारा मार्जिनल रेवेन्यू जल्दी फॉल हो रहा है, it is falling fast, it is falling fast, और this is average revenue is falling slow. तुमको दिख रहा होगा, तुमको दिख रहा होगा, हाँ सर दिख रहा है, दिख रहा है सर। यहां पर हमको दिख रहा है कि हमारा जो है, हमारा जो है मार्जिनल रेवेन्यू, जो मार्जिनल रेवेन्यू हमारा 10 से 8 हो गया, 8 से 6 हो गया, लेकिन हमारा एवरेज रेवेन्यू भाई 10 से 9, 9 से 8, 8 से 7, धीरे धीरे फॉल कर रहा है, लेकिन मार्जिनल रेवेन्यू जल्दी फॉल कर दिया। इट इज फॉलिंग फास्ट, और फॉलिंग फास्ट की वजह से ये हमारा बन गया छोटा भाई, ये हमारा क्या बन गया सर, ये हमारा बन गया छोटा भाई। छोटा भाई बनने के कारण ये हमारा छोटा भाई मार्जिनल रेवेन्यू नीचे की तरफ है सर, ये नीचे की तरफ है क्योंकि ये हमारा छोटा भाई बन गया, इसीलिए हमारा मार्जिनल रेवेन्यू नीचे की तरफ होता है, हमारा एवरेज रेवेन्यू ऊपर की तरफ होता है। ठीक है सर, टोटल रेवेन्यू, हमारा मार्जिनल रेवेन्यू जब फॉल होता है, जब मार्जिनल रेवेन्यू हमारा फॉल हो रहा है, मार्जिनल रेवेन्यू फॉल होता है, तो हमारा टोटल रेवेन्यू जो है, टोटल रेवेन्यू इंक्रीज कैसे होता है सर? टोटल रेवेन्यू हमारा इंक्रीज होता है, टोटल रेवेन्यू इंक्रीज होता है सर डिक्रीजिंग रेट से। क्यों सर? क्योंकि हमारा मार्जिनल रेवेन्यू फॉल हो रहा है। ये देखो, ये येलो, ये ग्रीन मैंने मार्क कर रहा है, हमारा मार्जिनल रेवेन्यू फॉल हो रहा है, इसीलिए टोटल रेवेन्यू इंक्रीज कैसे होता है सर? डिक्रीजिंग रेट से। ये वाली रिलेशनशिप भी समझ में आ गई। लेकिन लेकिन जैसे ही ये नेगेटिव हो जाता है, जब आपका मार्जिनल रेवेन्यू जीरो हो जाता है तो आपका टोटल रेवेन्यू कितने पे आ जाता है सर? मैक्स पर आ जाता है। और आपका जब सर मार्जिनल रेवेन्यू जो है, मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव हो जाता है, मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव हो जाता है, तो आपका टोटल रेवेन्यू, टोटल रेवेन्यू भी फॉल होने लगता है, टोटल रेवेन्यू भी फॉल होने लगता है। ठीक है सर, इसका क्या मतलब हुआ सर? इसका ये मतलब हुआ कि total revenue curve initially increases, initially increases at diminishing rate, धीमी गति पर, due to diminishing marginal revenue, क्योंकि मार्जिनल रेवेन्यू गिर रहा है, और फिर वो मैक्सिमम पर पहुंचता है और फिर हमारा फॉल हो जाता है टोटल रेवेन्यू, फिर हमारा टोटल रेवेन्यू फॉल हो जाता है। When marginal revenue is zero, जब मार्जिनल रेवेन्यू जीरो पर होता है तो हमारा टोटल रेवेन्यू मैक्सिमम पर जाता है और हमारा स्लोप टोटल रेवेन्यू का जो है डिपेंड करता है, डिपेंड करता है। क्या तुमको मार्जिनल रेवेन्यू, एवरेज रेवेन्यू और टोटल रेवेन्यू में डिफरेंस समझ में आ गया, रिलेशन समझ में आ गया? हाँ सर बिल्कुल समझ में आ गई, कोई दिक्कत वाली, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। एक और क्वेश्चन ये आ रहा था, एक और क्वेश्चन ये आ रहा था कि भैया सर हमारा जो ये मार्जिनल रेवेन्यू है, एक क्वेश्चन ये आ रहा था सर, क्वेश्चन ये अराइज हो रहा था जब मार्जिनल रेवेन्यू हमारा थर्ड यूनिट पर, थर्ड यूनिट पर, जैसे मान लो थर्ड यूनिट पर, ये थर्ड यूनिट पर हमारा थर्ड यूनिट पर is not equal to price rupees eight at which the third unit is sold, वो इक्वल क्यों नहीं है? The answer is that the price is reduced for selling an additional unit, the two units which could be sold for rupees nine before will have to be sold at a reduced price of eight. The total loss on previous two units due to price fall will be equal to two. मतलब ये यूं कहना चाहता है कि भैया जब आपने थर्ड यूनिट बेची ना, जब आपने ये थर्ड यूनिट बेची ना, तो आपको ये दस में नहीं बेच पाए, आप नौ में बेच नहीं पाए। मतलब आपने जब थर्ड यूनिट बेची ना, थर्ड यूनिट जब आप बेची तो आपको नुकसान हुआ कितने रुपए का? सर मुझे नुकसान हुआ है दो रुपए का। जो मैं आठ रुपए में चीज बेची, मैंने रुपीज आठ में बेची, उसको मैं रुपीज टेन में बेच पाता, रुपीज टेन में बेच पाता, लेकिन क्यों नहीं बेच पाया सर? मैं इसलिए नहीं बेच पाया because मैं इम्परफेक्ट कंपटीशन में था, मुझे प्राइस रिड्यूस करनी पड़ती अगर मुझे ज्यादा सेल करना है। तो जब आपने प्राइस रिड्यूस करी, जब दस से आप आठ पे ले गए थर्ड यूनिट को बेचने के लिए, तो आपको ये जो दो रुपए का नुकसान हुआ ना, इसी की वजह से ये छह है, इसी की वजह से ये छह है, इसी की वजह से ये छह है और ये इसी की वजह से आठ है। इतनी बात समझ में आ गई? हाँ सर बिल्कुल समझ में आ गई, एक बार और रीड करूंगा समझ में आ जाएगा। लेकिन सर परफेक्ट कंपटीशन में इसका उल्टा होता है, यहाँ पर फर्म्स जो होती है सर वो प्राइस टेकर होती है, आपका एवरेज रेवेन्यू कर्व और डिमांड कर्व परफेक्टली इलास्टिक होता है, एवरेज रेवेन्यू मार्जिनल रेवेन्यू के बराबर होता है, आपकी डिमांड जो है परफेक्टली इलास्टिक होती है और ये कोइंसाइड करती है, एवरेज रेवेन्यू मार्जिनल रेवेन्यू सब कोइंसाइड करते हैं और ये हॉरिजॉन्टल कर्व्स बनाते हैं, हॉरिजॉन्टल कर्व्स बनाते हैं। हाँ सर बिल्कुल समझ में आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर मैं रिलेशनशिप की बात करूं, अगर मैं average revenue, marginal revenue, total revenue और इलास्टिसिटी की बात करूं तो भाई कुछ भी नहीं है। यहां पर देखो, यहां पर ये फॉर्मूला तुमको ध्यान रखना पड़ेगा कि भैया मार्जिनल रेवेन्यू जो होगा वो average revenue into elasticity minus one upon E होगा, elasticity one, elasticity minus one upon E होगा। अब मेरी बात सुनो, जब हमारा, जब हमारा भाई, जब हमारी इलास्टिसिटी एक के बराबर होगी, जब हमारी इलास्टिसिटी एक के बराबर होगी, एक के बराबर होगी मतलब one minus one upon one, one minus one upon one मतलब वन माइनस वन जीरो हो गया। इसी के कारण एवरेज रेवेन्यू जब जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो हमारा मार्जिनल रेवेन्यू क्या हो जाएगा सर? मार्जिनल रेवेन्यू जीरो हो जाएगा, मार्जिनल रेवेन्यू जीरो हो जाएगा। लेकिन अगर मान लो ई जो है, ई तुम्हारा ग्रेटर देन वन हो गया, ई तुम्हारा ग्रेटर देन वन हो गया, ई तुम्हारा ग्रेटर देन वन हो गया, ग्रेटर देन वन हुआ मतलब सर ये वन बड़ा है, वन बड़ा है, फॉर एग्जाम्पल वन पॉइंट फाइव है तो one point five minus one upon one point five, जब वन पॉइंट फाइव माइनस वन करोगे तो आंसर पॉजिटिव आएगा, दैट इज पॉइंट फाइव आएगा। और जब एवरेज रेवेन्यू एक पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई होगा तो तुम्हारा मार्जिनल रेवेन्यू जो है पॉजिटिव आएगा।
मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव नंबर आएगा, पॉजिटिव नंबर आएगा। और सर उसी टाइम पर, सर उसी टाइम पर अगर मान लो, अगर मान लो आपकी इलास्टिसिटी लेस देन वन है, अगर इलास्टिसिटी लेस देन वन है मतलब क्या सर, ये ई वाला नंबर जो है एक से छोटा है, फॉर एग्जांपल पॉइंट फाइव ही है, तो पॉइंट फाइव माइनस वन आंसर क्या आएगा सर, पॉइंट फाइव माइनस वन आएगा माइनस पॉइंट फाइव। और जब ये आपका एवरेज रेवेन्यू माइनस वाले नंबर से मल्टीप्लाई होगा, एवरेज रेवेन्यू माइनस वाले नंबर से मल्टीप्लाई होगा, तो आपका मार्जिनल रेवेन्यू सर नेगेटिव आएगा, सर मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव आएगा, मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव आएगा। और सर अभी हमने ऊपर ऊपर बात करी, क्या बात करी, जब आपको मार्जिनल रेवेन्यू जीरो होता है ना तो आपका टोटल रेवेन्यू मैक्सिमम पर होता है, टोटल रेवेन्यू सर मैक्सिमम पर होता है। और जब आपको मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव होता है ना तो आपका टोटल रेवेन्यू इंक्रीज होता है, इंक्रीज होता है। और जब सर आपका मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव होता है ना तो आपका टोटल रेवेन्यू फॉल हो जाता है, टोटल रेवेन्यू फॉल हो जाता है। इतनी बात हमने ऊपर ऊपर करी थी, इतनी बात हमने ऊपर ऊपर करी थी। हाँ सर याद आ रही है, कोई दिक्कत नहीं। जब आपका पॉजिटिव होता है मार्जिनल रेवेन्यू तो हमारा टोटल रेवेन्यू जो है इंक्रीज होता है, टोटल रेवेन्यू इंक्रीज होता है। सर आपका इलास्टिसिटी इक्वल टू जब वन होता है, इलास्टिसिटी इक्वल टू वन होता है मतलब ये वाला पॉइंट होता है, हमने डिमांड कर्व में देखी थी, इलास्टिसिटी इक्वल टू वन मतलब ये वाला पॉइंट, इलास्टिसिटी इक्वल टू वन मतलब ये वाला पॉइंट। और जब elasticity is greater than one होती है मतलब ये वाला, हमारा डिमांड कर्व पे बात कर रहे हैं हम, डिमांड कर्व पे बात कर रहे हैं, तो हमारा elasticity is greater than one मतलब ये वाला पॉइंट। और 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 जब elasticity is less than one मतलब छोटा नीचे वाला लोअर पोर्शन मतलब less than one, less than one जब होता है, लेस देन वन होता है तो मतलब ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट। और उसी की तरह नीचे वाला भी ग्राफ हमारा, नीचे वाला भी ग्राफ हमारा रेडी है। ये बात समझ में आ रही है? एक बार मैं सर ये वाला थ्योरी पढ़ लूंगा, मेरे को समझ में आ जाएगा। एक बार मैं थ्योरी पढ़ लूंगा तो मैंने ये समरी कर दी है, इससे तुमको समझ में आ जाएगा। हाँ सर कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सर फिर हमने बिहेवियरल प्रिंसिपल्स की बात करी जो कि चैप्टर का सबसे आखिरी हिस्सा था। इसमें दो प्रिंसिपल की बात करी। एक प्रिंसिपल ये कि एक फर्म जो है कभी भी प्रोड्यूस नहीं करेगी जब वो टोटल वेरिएबल कॉस्ट मैट नहीं कर पा रही है। जब मान लो ये बॉटल को लागत लगी दो सौ रुपए बनाने में और मेरे को जो है इसको लागत लगी तीन सौ रुपए बनाने में, इस बॉटल को जो है पैसे लगे तीन सौ रुपए बनाने में, और अब मेरे को सेल्स जो है दो सौ रुपए आ रही है। जब इसको मैं मार्केट में बेच रहा हूँ केवल मेरे को दो सौ रुपए मिल रहे हैं, तो भैया आपकी वेरिएबल कॉस्ट भी मीट नहीं हो रही है, तो आप इस बॉटल को मत बनाओ। भले इसको बनाने में मशीन मैंने दस लाख रुपए की ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखी है, वो कोई मतलब की बात नहीं है। आप घर में इसको तीन सौ रुपए बना रहे हो लेकिन बेच रहे हो तो दो सौ रुपए आ रहे हैं, तो घर में सौ रुपए का नुकसान कर रहे हो। जब आप जो है अपना धंधा बंद कर दोगे, आप अपना धंधा बंद करोगे तो आपको केवल नुकसान होगा किसका, केवल फिक्स कॉस्ट का नुकसान होगा। भाई सह लो, संक कॉस्ट तो भैया हमेशा इरेलीवेंट रहती है, जो एडवर्टाइजमेंट वगैरह आपने कर दिया वो तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन आप इसको जो है बंद कर दो। और एक चीज तो हमने ऑलरेडी पढ़ ली है, जब आपका, जब आपका भैया, जब आपका प्राइस जो है, जब प्राइस आपका equal to minimum average total cost होता है तो भैया आप नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हो। और जब आपका price greater than average total cost होता है, टोटल कॉस्ट मतलब आपने टोटल कॉस्ट से भी ज्यादा रिकवर कर लिया, तो यहाँ पर आप सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हो, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हो। अब चैप्टर का सबसे लास्ट हिस्सा वो क्या था सर, ये था कि the firm will be making maximum profit जब, जब आपका मार्जिनल रेवेन्यू will be equal to marginal cost. Marginal revenue जो मार्जिनल कॉस्ट के इक्वल होगा तब आपका मैक्सिमम प्रॉफिट आएगा, ये प्रिंसिपल हमको बोलता था। इसका क्या मतलब था सर, जब आप ई वाले पॉइंट पर होंगे आप प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कर रहे होंगे, ई वाले पॉइंट पर प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कर रहे होंगे आपका, क्योंकि मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट इक्वल है। क्यू वाले पॉइंट के इधर की साइड, क्यू वाले पॉइंट के इधर की साइड, फॉर एग्जाम्पल ए वाले पॉइंट पर, फॉर एग्जाम्पल ए वाले पॉइंट पर सर, इस वाले पॉइंट पर जो है ना आप जो है ज्यादा प्रॉफिट कमा सकते हो, बिकॉज आपका मार्जिनल रेवेन्यू ये रहा, आपका मार्जिनल रेवेन्यू ये रहा, आपका मार्जिनल कॉस्ट ये वाला ग्राफ, आपका मार्जिनल कॉस्ट ये रहा, मतलब आपको एडिशनल अभी प्रॉफिट हो रहा है, अभी आपको एडिशनल प्रॉफिट हो रहा है, तो go achieve your additional profit. और उसके बजाय अगर आप मान लो बी वाला पॉइंट बनाओगे यहाँ पर, तो भी आपका मार्जिनल कॉस्ट जो है मार्जिनल कॉस्ट से ज्यादा है, यहाँ पर आपका मार्जिनल कॉस्ट ज्यादा है, मार्जिनल रेवेन्यू कम है, तो मतलब सर आप तो लॉस कर रहे हो, लॉस कर रहे हो, इसीलिए आप पीछे चले जाओ और अपने ई वाले पॉइंट को जो है अचीव करने में लग जाओ, बिकॉज वही आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पॉइंट होगा। इसका क्या मतलब हुआ सर? इसका ये मतलब हुआ कि the firm will be maximising profit at the point where marginal revenue is equal to the marginal cost. और इसी तरह हमने धमाकेदार तरीके से पूरे से पूरे चैप्टर को रिवाइज कर लिया। अच्छे से पढ़ो, अच्छे से इसको रिवाइज करो, हैप्पी लर्निंग और दम लगा के ऐसा भाई, जय हिंद। मजा आया या नहीं आया जल्दी बताओ, बात समझ में आई या नहीं आई ये बताओ जरा। हो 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 कितना टाइम लगा, खैर आई डोंट नो कितना टाइम लगा इसमें, क्योंकि ये पूरा जो है मैं लिख के रख लूंगा तो ऐसा का ऐसा आपको मिल जाएगा। अपन ने पूरी कोशिश करी कि भैया जितना कॉन्सेप्चुअली इसको हम ले सकते थे। मजा आया नहीं है, सब कुछ क्लियर है, छोड़ दोगे अब? कोई डाउट, कोई परेशानी किसी भी प्रकार की? मतलब कितनी देर लगी, आपने टाइम नोट किया था क्या? टाइम नोट किया तो कोई बात नहीं, प्रभजीत रिकॉर्डेड देख लेना, नो इशू। टाइम नोट किया था कि कितनी देर अपने को लगी?
टाइम कितना लगा? I wanted to know the time. भैया सुबह नौ बजे टाइम से आना भाई, सुबह नौ बजे आ जाना। हमारे बाकी के जो एमसीक्यू है उसको हम ख़त्म करेंगे, और बिकॉज प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, प्रैक्टिस भी साथ साथ करनी बहुत ज़रूरी है। उसके लिंक जो है ग्रुप में ज़रूर मिल जाएगी। मुझे फीडबैक ज़रूर देना, फीडबैक ज़रूर देना ग्रुप पे जाके भाई, बिकॉज दैट मोटिवेट्स मी। और क्या चेंजेस हम कर सकते हैं बिल्कुल मुझे बताने की कोशिश करना। हम तो आपको देख रहे थे, टाइम देखने का टाइम ही नहीं मिला। अच्छा अच्छा, चलो हम देख लेंगे रिकॉर्डेड वर्जन में। पंद्रह मिनट सर, पंद्रह मिनट, वर्षा कह रही है पंद्रह मिनट, कितनी अच्छी बात है। मतलब अब अगर हमने पंद्रह मिनट में इतना अच्छा रिविजन कर लिया तो that is a very big achievement है। अगर पंद्रह मिनट में हमने इतना अच्छा रिवाइज कर लिया, आई गेस फिर पूरा का पूरा economics तुमको रिवाइज करवाने में मेरे को चार घंटे से ज़्यादा नहीं लगने चाहिए। मैक्स चार घंटे भी बहुत बोलती है। अगर मतलब आखिरी दिन हम, आखिरी दिन अगर मतलब अपन चार घंटे पूरा economics रिवाइज कर पाए, मतलब ये दस भी मतलब कि मतलब क्या होगा, दूसरे जो फैकल्टीज होंगे, दूसरे जो बच्चे होंगे, वो तो एक मैराथन कर रहे होंगे, एक मैराथन कर रहे होंगे। अपन एग्जाम के पहले भाई तीन चार मैराथन कर लेंगे। <laughs> मतलब बच्चे एक बार रिवाइज करके जा रहे होंगे, अपन तो तीन चार बार रिवाइज करके चले जाएंगे। इस हिसाब से अगर अपन चले जीवन में, दैट्स ग्रेट, दैट्स ग्रेट। और एकदम कॉन्सेप्चुअली एकदम ऐसा कुछ भगाया भी नहीं मैंने, एकदम अच्छे से तुमको हर चीज़ समझाई। तो this would be our target कि यार हम एक्चुअली तीन चार बार एक बार करके चले जाए। अभी हमारा मैराथन नंबर वन हो गया है, मैराथन नंबर टू हो गया। मतलब जिस दिन हम आए, जो हमारा एग्जाम होगा उस दिन आए तो हम तीन चार घंटे बैठे शाम को, तो हमने पूरा निपटा दिया। हाँ गीतांजलि, बिल्कुल बिल्कुल। आ, हमने जो है पूरा, हमने आए जिस दिन एग्जाम से उस दिन तीन चार घंटे पाँच घंटे बैठे तो पूरा निपटा दिया। दूसरे दिन उठे तो बारह बजे के पहले एक निपटा दिया, फिर एक दो घंटे का ब्रेक लिया, फिर चार पाँच घंटे निपटा लिया, फिर दूसरे दिन उठे फिर चार पाँच घंटे निपटा लिया। ओहो ओहो ओहो, मज़ा ही आ जाएगा, मज़ा ही आ जाएगा। क्या तुमको सब कुछ क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं, परेशानी तो नहीं? सब कुछ अच्छे से समझ में आया? हाँ सर बिल्कुल समझ में आया, कोई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। भैया सुबह टाइम से आना, सुबह टाइम से आना, सुबह नौ बजे हमारा टेस्ट वापस होगा। कल संडे है लेकिन हम रुकते नहीं है, कल संडे है पर हम रुकते नहीं है, ठीक है। अच्छे से हम रिवाइज करेंगे और टेस्ट जो रहेगा वो रहेगा सप्लाई और डिमांड का, सप्लाई नहीं टेस्ट जो रहेगा, हाँ मैं इसमें मिक्स कर सकता हूँ सर, सप्लाई कंज्यूमर बिहेवियर, कंज्यूमर बिहेवियर वाला चैप्टर, डिमांड वाला चैप्टर, कॉस्ट वाला चैप्टर। भाई दिक्कत थोड़ी ना आनी चाहिए, कॉस्ट वाला चैप्टर, प्रोडक्शन वाला चैप्टर जो बच्चों ने नहीं किया हुआ है उनके लिए जो है मैं प्लान कर रहा हूँ, चिंता मत करो। ऐसी जो है छोटी छोटी क्लिप्स मैं आपको डाल दूंगा और जो है आनंद रूप तरीके से मज़ा आएगा। प्लानिंग कर रहा हूँ यार मैं, तुम जल्दी जल्दी इंटर में पहुँचो, फाउंडेशन में, इंटर में मैं जो है डायरेक्ट टैक्स पढ़ाऊँगा, डायरेक्ट टैक्स, तो बहुत मज़ा आने वाला है। I am planning direct taxation जिसमें तुमको बहुत मज़ा आएगा। मतलब ये तो कोर कॉम्पिटेंसी वाली बात हो गई, इतना मतलब पहली बार तुम टैक्सेशन पढ़ोगे और एकदम मज़ा आ जाएगा। तो इंटर में भी आओ, धमाकेदार तरीके से मज़े करेंगे, ठीक है। तो मोटिवेट रहो, मोटिवेशन हाई रखो कि हाँ सर जल्दी जल्दी हम ख़त्म करेंगे और जल्दी से इंटर लेवल पर आएंगे। वन शॉट कब तक आ जाएंगे? देखो मैं कल प्लानिंग करता हूँ बैठ के, तो परसों से आई गेस आने लगे, परसों से आने लगे। अच्छा तुम बोलो तो हम एक काम कर सकते हैं, तुम बोलो तो हम एक काम कर सकते हैं, तो एक काम कर सकते हैं, जैसे हमने रिवीजन तो कर लिया है, हमने रिवीजन तो कर लिया है, अच्छे से डिटेल रिवीजन कर लिया है, तो ये जो साढ़े छः बजे का अपना टाइम है, हम ऑलरेडी बहुत फास्ट चल रहे हैं। अगर तुम देखो तो हम ऑलरेडी बहुत फास्ट चल रहे हैं और हमने I guess seven eighty ninety percent course complete कर लिया economics का। अगर तुम चैप्टर वाइज देखोगे, चैप्टर वाइज देखोगे तो economics का जो अपने कोर्स है ना, economics का जो कोर्स है हमने नाइन्टी परसेंट कंप्लीट कर लिया है, नाइन्टी परसेंट कंप्लीट कर लिया है। तो मेरी ये थोड़ा सा इच्छा थी कि जैसे अगर अपन कल से, कल तो नहीं रहेगा, मंडे को, मंडे से अपन जब साढ़े छः बजे मिले, साढ़े छः बजे मिले तो हम एक एक करके चैप्टर के, जैसे डिमांड हो गया, इसको हम कंप्लीट करने की कोशिश करके वन आवर दे के, एक घंटा दे के इसको पूरा अच्छे से निपटा दे, तुमको नोट्स भी मिल जाए अच्छे से, फिर जब भी तुमको देखने की इच्छा हो तो कर लो। क्योंकि अभी जो लेक्चर रखे हुए हैं ना यूट्यूब पे, it it is like three four hours का कंटेंट और ज़्यादा इनफैक्ट, तो एक बच्चा है ना जाके उसको देख नहीं सकता, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है। तो मेरी इच्छा है कि यार सबसे पहले हम आई गेस मेरे को तीन से चार दिन लगेंगे, तीन से चार क्या, तीन से चार घंटे लगेंगे, थ्री टू फोर आवर्स लगेगा, लेकिन एक बार तुम मेरे साथ जो है समराइज नोट्स भी देख लोगे, समराइज नोट्स भी देख लोगे, और जो स्टूडेंट्स अभी अभी ज्वाइन किए ना हम, हमको अभी अभी ज्वाइन किए तो इनके लिए भी बेनिफिशियल हो जाएगा, और तुम्हारे लिए भी एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी कि यार तुम्हारे पास भी तीस चालीस मिनट का जो है एक वीडियो है, तीस चालीस मिनट का वीडियो मिल जाएगा तुमको, तीस चालीस मिनट का वीडियो मिल जाएगा जो कि तुमको नोट्स के साथ रहेगा कि यार नोट्स भी मिल गए, नोट्स को फोटोकॉपी करवा लो, नोट्स तुम्हारे पास है, तीस चालीस मिनट का वीडियो है, तो अगर मैंने टेस्ट लिया कहीं कभी भी, कभी भी टेस्ट लिया तो तुम फटाफट ये वीडियो देख के ये नोट्स के साथ आ सकते हो।
बात समझ में आ रही मुझे? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ हमारा आइडिया कैसा है, हमारा आइडिया कैसा है। तीस चालीस मिनट की जो है हम वीडियो प्लान करें और जो भी चैप्टर हमने कर दिए फटाफट फटाफट उसको निपटाते जाएं, साढ़े छः बजे ही निपटा देंगे। और आ, रख दूंगा तुम्हारे लिए, मैं अलग से उसकी प्लेलिस्ट बना दूंगा, उसकी अलग से प्लेलिस्ट बना दूंगा। लेकिन अब इसके लिए मुझे तुमको रिक्वेस्ट करेगी, गगनप्रीत ने भी हाँ कह दी, that's great. तुम्हारे लिए हमेशा वो वीडियो बनी रहेगी, या जब भी तुम आ, चाहो तो उसको तुम रिवाइज करके आ सकते हो। पर मेरी रिक्वेस्ट है भाई, रिक्वेस्ट है, मेरी रिक्वेस्ट है, क्या रिक्वेस्ट है सर? मेरी रिक्वेस्ट है कि भाई तुम अपने दोस्तों को, फ्रेंड्स को पकड़ पकड़ के लाओ कि भाई अब जो मेहनत हो रही है वो अलग लेवल की हो रही है। अब जो मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया तीन चार बार, एक बार फिर भी मैं तुम्हारे लिए उसको समराइज करने की कोशिश कर रहा हूँ तीस चालीस मिनट की वीडियो में, तीस चालीस मिनट की वीडियो में उसको समराइज करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अपने तुम दोस्तों को जरूर लाना यार। जल्दी बताओ, तुम अभी अपने ग्रुप पे जाके, ग्रुप पे जाके सबको बोलने वाले हो कि भाई अपना मंडे से जो है, मंडे से जो है शानदार धमाकेदार रिवीजन होने वाला है, तो भाई जरूर आओ। जल्दी बताओ, because मैं नोट्स को और ज़्यादा समराइज करने वाला हूँ इस बार, और ज़्यादा अच्छे से समराइज करने वाला हूँ, और एकदम अब जो है अपना और कॉन्फिडेंस के साथ रिवीजन होगा और तुमको एक बहुत अच्छी वीडियो मिल जाएगी जो कि हमेशा तुम्हारे पास रहेगी। जल्दी जल्दी बताओ, क्या तुम मेरी हेल्प करोगे? अपने दोस्तों को भी ले आना, because मैं एक बार और तुम्हारे लिए इसलिए हार्डवर्क करने के लिए रेडी हूँ, because अभी तुम्हारे पास कोई वीडियो नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम आ रही थी सर कि अभी तक मान लो बाईस, मैंने बहुत सारे लेक्चर्स ले लिए एक एक घंटे के, इसलिए क्योंकि मैंने डिटेल रिविजन कराने की सोची। हाँ, वो फोमो भी तो क्रिएट करना है। तो आज जो अपना मैसेज फ्लो होगा, जो मैसेज फ्लो होगा, मैसेज क्या फ्लो होगा, मैसेज क्या फ्लो होगा दोस्तों, मंडे से आ जाना, because हम वापस स्टार्ट कर रहे हैं, वी आर रीस्टार्टिंग. उनके लिए तो रीस्टार्ट है, हम तो एक अलग लेवल पे, उनके लिए रीस्टार्ट है, अपने लिए तो एक अलग ही लेवल का है। हाँ, बहुत सारे लोगों का शायद हो भी सकता है, तुम लोग जो अभी सुन रहे हो तो आपके कुछ कुछ चैप्टर्स मिस आउट हो गए हो, तो तुम्हारे लिए भी बहुत अच्छा ये आ, मौका हो जाएगा कि तुम वापस मेरे साथ सिंक में आ जाओ। जो अभी तक सारे मेरे दोस्त हैं, तुम लोग भी मेरे साथ सिंक में आ जाओ, तो तुम्हारे लिए भी बहुत अच्छी बात हो जाएगी ये। तो यार बिल्कुल अच्छे से मैसेज करना, दोस्तों को बोलना भाई मंडे को साढ़े छः बजे सारे काम छोड़ के आ जाना। तो एक डेढ़ घंटा, एक एक घंटे का ही रखेंगे, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं। एक घंटे में तुमको बहुत अच्छा जो है मैं तुमको कॉन्सेप्चुअलाइज कर पाऊंगा। और चिंता मत करो कि यार सर आप ऐसा करने लगोगे तो अपना कोर्स नहीं होगा, ये नहीं, अपना कोर्स ऑलरेडी नाइन्टी परसेंट हो गया है, ऑलरेडी नाइन्टी परसेंट हो गया। अब इसको ज़्यादा भगाने से मतलब नहीं है, इसको अच्छे से सिंक्रोनाइज करके तुमको परोसने में मतलब है हमको, है ना। तो बिल्कुल चिंता नहीं करना, अपने दोस्तों को जरूर बोलना भाई साहब प्लीज आ जाना, और ये मिस मत करना यार, because ये मिस इसलिए मत करना दोस्त क्योंकि ये असेट तुम्हारे पास अब आखिरी तक रहने वाली है, ये असेट तुम्हारे पास आखिरी तक रहने वाली है। तो कल सुबह और आना और हम इस पर चर्चा करेंगे, और साढ़े छह बजे वाली क्लास मिस मत करना। मतलब इनफैक्ट है ना, इनफैक्ट तुम और जगाते रहना, हर दिन में भी कभी भी फोन चलाओ तो और ग्रुप पर आके बोल देना भाई कल से साढ़े छह बजे आना है सबको, कल से साढ़े छह बजे आना है, है ना। जो हमारे कम्युनिटी बनी है उसको हमको एकदम ऐसे रेडी करना है। बिल्कुल, क्या तुम लोग मेरा साथ दोगे दोस्त? जल्दी बताओ, क्या तुम लोग मेरा साथ दोगे? जल्दी जल्दी बताओ। हाँ सर बिल्कुल साथ देंगे। नरेंद्र नरवाल बिल्कुल साथ देंगे सर। मंडे से जो है हम यह प्लेज लेते हैं कि थर्टींथ मार्च।
थर्टींथ मार्च शाम से हम अपनी 30-40 मिनट की वीडियो आपसे रेडी करवा लेंगे। 30-40 मिनट की वीडियो रिकॉर्ड रिकॉर्ड करवा लेंगे आपसे, topic wise topic wise record करवा लेंगे सर आपसे, जो कि हमको each subject, each topic, each topic को रिवाइज करने में मदद करेगी, ईच टॉपिक रिवाइज करने में मदद मिलेगी, एकदम सुपर फास्ट तरीके से रिवाइज करने में। ठीक है दोस्त, बिल्कुल मेरी इसमें मदद करना। बाकी हम मिलते हैं कल, मिलते हैं सुबह नौ बजे और बात करेंगे। अभी फोमो तो फील करवाना ही है सबको। बाकी मिलते हैं, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। कल नौ बजे बिल्कुल, कल सुबह नौ बजे मिलेंगे हम, कल सुबह नौ बजे मिलेंगे। This is nine A M. Link दे दूंगा, टेस्ट लूंगा। ये टेस्ट तो देना है, रिवाइज तो हम करते रहेंगे, रिवाइज तो हम करते रहेंगे, लेकिन तुम टेस्ट जितना हो सके दो, एमसीक्यूज जितना प्रैक्टिस हो सके उतनी हमको प्रैक्टिस करके देनी है। ठीक है दोस्त, फिर मिलते हैं कल। अच्छे से खाना खाना, सेहत का ध्यान रखना, मम्मी पापा की सेवा करना और पढ़ाई में ध्यान रखना, बिकॉज हमारा पढ़ाई ही एकमात्र जरिया है, वो रोड मैप है जिससे तुम अपनी अभी की लाइफ को चेंज करके एक अपग्रेड वाला वर्जन में जा सकते हो। अपग्रेडेशन करना है ना, सिस्टम सॉफ्टवेयर में अपग्रेडेशन करना ना, तो एक education is only the path where you can travel and change the life of yourself and the people who are dependent upon you, जो तुमसे बहुत होप लगा के बैठे हैं। तो दिल से पढ़ो, और जब इंसान दिल से पढ़ता है ना तो भगवान, कायनात, इंस्टीट्यूट, माँ बाप सब एक हो जाते हैं और आपको गोल्स में हेल्प। ठीक है दोस्त, बाकी हम मिलते हैं कल सुबह, मिलेंगे नौ बजे। जब तक ध्यान रखिए खुद का। Good night, see you.